हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। और आज हम फाइनली एक मंथ बाद दोबारा वापस आ रहे हैं ट्रैक पे, और आज हमारा लास्ट वीडियो होने वाला है Heap के ऊपर, जिसमें हम दो प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं, जिससे हमारे जो Heap के कॉन्सेप्ट है और भी स्ट्रांग हो जाए। दोनों ही हार्ड लेवल की प्रॉब्लम है लीट कोड पे, तो प्लीज इनको ध्यान से सुनना, ध्यान से देखना और ध्यान से समझना। तो चलो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक शुभ काम, वीडियो को लाइक कर दिया, हाँ जी बढ़िया। क्वेश्चन को सबसे पहले हम पढ़ते हैं। Smallest range covering all elements from K list. मुझे K लिस्ट दे रखी होंगी, ये आप देख सकते हैं, और ये सॉर्टेड ऑर्डर में दे रखी है। क्या, कौन से ऑर्डर में? सॉर्टेड फॉर्म में। क्लियर? हाँ जी। वो कह रहा है कि मुझे Smallest Range ढूंढ के बतानी है इस तरीके से कि इन सब के एटलीस्ट वन वन एलिमेंट उस रेंज के अंदर प्रेजेंट हो। क्या बोल रहा है कि मुझे एक Smallest Range फाइंड करनी है जिसमें इन सारी लिस्ट का एटलीस्ट वन एलिमेंट इंक्लूडेड हो। तो जैसे अगर मैं एक रेंज की बात करूं, मैं अगर आपको बोलूं एक रेंज मैं ये कह सकता हूं कि जीरो से लेके फाइव तक। अब ये जो आंसर है क्या ये वैलिड है, पहले हम चेक करेंगे। मैं देख पा रहा हूं जीरो से लेके फाइव तक वाले में पहली वाली लिस्ट का फोर इंक्लूडेड होगा, हाँ जी। इस वाली लिस्ट का जीरो इंक्लूडेड है, हाँ जी, और इस वाली लिस्ट का फाइव इंक्लूडेड है, बिल्कुल। तो ये मेरा एक पॉसिबल आंसर हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। वैसे ही इसके बहुत सारे आंसर हो सकते हैं। अगर मैं बात करूं क्या टू कॉमा सिक्स इसका आंसर हो सकता है, तो मैं देखूं क्या टू कॉमा सिक्स अगर मैं एक रेंज ले लूं तो क्या इसका कोई एक एलिमेंट इस रेंज में है? मैं देख सकता हूं फोर इसकी रेंज में है, तो फोर बिल्कुल वैलिड है। क्या सेकंड लिस्ट का कोई एक एलिमेंट इसके अंदर प्रेजेंट है? कोई भी एक, एटलीस्ट वन कह रहा ना, कम से कम एक, एक से ज्यादा भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं देख पा रहा हूं इस वाली का एक भी एलिमेंट इसके अंदर प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि टू थ्री फोर फाइव सिक्स इसके अंदर प्रेजेंट ही नहीं है, तो मतलब ये वैलिड नहीं हो सकता। ऐसी मेरे पास बहुत सारी लिस्ट निकल सकती हैं। जैसे अगर मैं बात करूं सिक्स से लेके ट्वेल्व एक रेंज ले लूं, क्या ये मेरा पॉसिबल आंसर हो सकता है? पहले वाले को देखूं सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक में टेन आता है, तो पहली वाली लिस्ट बिल्कुल प्रेजेंट है। अगले वाले को देखूं तो नाइन इस वाली रेंज के अंदर आता है, बिल्कुल वैलिड है। इसके लिए देखूं तो मैं देख पा रहा हूं सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक एक भी एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है, तो मतलब ये वैलिड नहीं है। क्लियर ये चीज? हाँ जी। और क्या क्या हो सकता है मेरा आंसर? मैं कह सकता हूं वन से लेके एट तक, क्या ये वैलिड आंसर हो सकता है? वन से लेके एट तक, चलो वन से लेके नाइन ले लेते हैं इसे। चलिए, तो मैं अगर देखूं पहली वाले का फोर प्रेजेंट है, इस वाले का नाइन प्रेजेंट है, इस वाली लिस्ट का फाइव प्रेजेंट है, तो ये वैलिड हो सकता है। ऐसी मेरी बहुत सारी रेंजेस निकल सकती हैं। मुझे उस रेंज को आंसर में लाकर देना है जो सबसे स्मॉलेस्ट होगी।
तो मैं बोलूं इन दोनों में से स्मॉलेस्ट कौन सी है? मुझे पता है फाइव जीरो फाइव और वन नाइन में से छोटी कौन सी है, ये, क्योंकि इसकी जो डिफरेंस है कितना आ रहा है, फाइव माइनस जीरो फाइव, इसका कितना आ रहा है एट। क्लियर? तो ये मेरा वैलिड आंसर होगा। ऐसी बहुत सारी लिस्ट होंगी, जो सबसे छोटा वाला होगा वो मेरा आंसर होगा। तो अगर मैं एक और लिस्ट की बात करूं, एक और रेंज की, ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फोर, इस वाली की, ये देखो ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फोर की अगर मैं बात करूं तो इसमें ट्वेंटी फोर प्रेजेंट है, एक एलिमेंट इसका प्रेजेंट है, इसका ट्वेंटी प्रेजेंट है, इसकी बात करूं इसका ट्वेंटी टू प्रेजेंट है, तीनों लिस्ट का एक एक आइटम इसके अंदर प्रेजेंट है, तो ये भी मेरा एक वैलिड आंसर हो सकता है। अब इन दोनों में से चेक करो स्मॉलेस्ट कौन सा है, भैया ये वाला स्मॉलेस्ट है क्योंकि इसका डिफरेंस चार है, ठीक, हाँ जी, तो यही इसका आंसर होने वाला है। आपको सारी रेंज को ढूंढना है और जो रेंज सबसे स्मॉलेस्ट होगी वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत इस प्रॉब्लम में नहीं। फंक्शनैलिटी समझ आ गई, क्या पूछ रहा है, हाँ जी, स्मॉलेस्ट रेंज मुझे ढूंढ के बताना है। अब बात आती है इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, या फिर एक और एग्जांपल ले लेते हैं समझने के लिए। जैसे अगर मैं इसकी एग्जांपल की बात करूं, इसका आंसर क्या क्या हो सकता है। अगर मैं बोलूं वन से लेके सेवन, क्या आंसर हो सकता है? मुझे पता है इसका थ्री यहां प्रेजेंट है, इसका वन प्रेजेंट है, इसका सेवन प्रेजेंट है, तो ये मेरा पॉसिबल आंसर हो सकता है। और क्या क्या, क्या सिक्स से लेके सेवन मेरा आंसर हो सकता है? मैं देख सकता हूं सेवन इसका प्रेजेंट है, सिक्स इसका प्रेजेंट है, सेवन इसका प्रेजेंट है, ये भी मेरा पॉसिबल आंसर हो सकता है। इन दोनों में छोटा है ये है, तो ये तो आंसर नहीं होगा। क्लियर? हाँ जी, क्योंकि ये छोटी रेंज है। मैं इससे भी छोटा रेंज क्या ढूंढ सकता हूं? तो अगर आप ढूंढोगे तो आपको सबसे स्मॉलेस्ट यही मिलने वाला है। क्लियर? हाँ जी। अब ऐसा भी हो सकता है कि आपके ना दो आंसर आ जाएं, मान लो सिक्स से लेके एट और एट से लेके टेन। मुझे पता है इसका भी आंसर दो ही होगा, हाँ जी, क्योंकि रेंज का डिफरेंस कितना दो, यहां पे भी दो ही होगा। तो इस केस में मुझे किसको आंसर देना पड़ेगा, ये इसका नहीं है, मैं एक किसी और एग्जांपल की बात कर रहा हूं, क्योंकि रेंज तो बराबर ही है दोनों की। हाँ जी, तो इस केस में जो स्मॉलेस्ट वाला होगा मुझे उसको सेलेक्ट करना है, ना कि इसको। क्लियर? हाँ जी, चलिए अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ये सबसे बड़ी हमारे लिए माथापच्ची होने वाली है। देखो ये सॉल्व करना भी बहुत आसान काम है, कैसे करेंगे? अब देखो मैं एक एक करके आंसर ढूंढना स्टार्ट कर लेता हूं, एक एक करके। कैसे भैया? पहले मैं क्या कर लूंगा, पहले मैं एक रेंज पकड़ लूंगा फोर से लेके टेन तक, पहला एलिमेंट और इसका एलिमेंट। मैं देखूंगा फोर से लेकर टेन तक के इन सब के एक एक एलिमेंट क्या इसके अंदर प्रेजेंट है। मैं सारी रेंज ढूंढ रहा हूं, सारी रेंज, मतलब इस तरीके से आप इसे मान लो कि मैंने एक, इसको एक सिंगल एरे बना दिया और उसके अंदर मैंने सारे एलिमेंट्स डंप कर दिए, four, ten, fifteen, twenty four, twenty six, zero, nine, twelve, twenty, फिर फाइव, एटीन, ट्वेंटी टू और थर्टी, इस तरीके से।
अब मैं यहां पे उसको अप्लाई कर रहा हूं। पहले मैं फोर से टेन देखूंगा क्या ये मेरा वैलिड आंसर हो सकता है, फोर से टेन वाला मैं पूछ रहा हूं, तो मैं चेक कर लूंगा हर एक के लिए, ठीक है। क्या इस लिस्ट का एक भी एलिमेंट इसके अंदर प्रेजेंट है, इसने कहा है। इस वाली लिस्ट का एक भी एलिमेंट इसके अंदर प्रेजेंट है, इसने कहा बिल्कुल प्रेजेंट है, नहीं। क्या इस वाली लिस्ट का एक भी एलिमेंट इसके अंदर प्रेजेंट है, उसने कहा फाइव। तो ये मेरा एक पॉसिबल आंसर हो सकता है। फिर मैं चेक करूंगा फोर से लेके फिफ्टीन पे, किस पे, फोर से लेके फिफ्टीन पे, क्या ये भी मेरा आंसर हो सकता है। फिर वही सेम केस, फिर फोर से ट्वेंटी फोर, फोर से ट्वेंटी सिक्स, फोर से जीरो, फोर से नाइन, इस तरीके से सबको। उसके बाद टेन से फिफ्टीन, टेन से ट्वेंटी फोर, टेन से ट्वेंटी सिक्स, टेन से जीरो। तो मैंने सारे केस के निकाल दिए, सारे रेंज मैंने एक बार में ही निकाल दी। और उसके बाद जो सबसे स्मॉलेस्ट होगा उसको मैं आंसर दे दूंगा, एज सिंपल एज that. कोई रॉकेट साइंस लगी आपको यहां पे? नहीं, बिल्कुल आसान तरीके से। हाँ जी, लेकिन इस केस में क्या होगा, इस केस में जो मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो बहुत ज्यादा क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अगर मैं अज्यूम कर लूं कि ये K लिस्ट है, ठीक है, हाँ जी, K लिस्ट है और हर एक लिस्ट में एन एन एलिमेंट्स हैं, तो टोटल एलिमेंट कितने हो गए, एन के हो गए, इतने तो होंगे, हाँ जी, एन के एलिमेंट्स हो गए मेरे पास। तो ये साइज का, एरे का साइज कितना होगा, एन के होगा, हाँ जी। और उसके बाद मैं क्या कर रहा हूं, four ten, four fifteen, four twenty four, है ना। तो इसमें कितनी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगी इस तरीके से अगर मैं इसके ऊपर इटरेट करता हूं, एन के स्क्वायर, हाँ जी, हाँ जी। मान लो मैंने फोर टेन को सिलेक्ट किया, फिर मैंने फोर फिफ्टीन को, फिर फोर ट्वेंटी फोर को, तो एन, एन के स्क्वायर होगा नहीं होगा, हाँ जी। और उसके बाद मैं क्या कर रहा हूं, जब मैंने फोर से टेन वाला देखा, उसके बाद मैं चेक कर रहा हूं क्या इसका एक भी एलिमेंट इस रेंज में प्रेजेंट है, क्या इसका भी एक भी एलिमेंट प्रेजेंट है, क्या इसका एक भी एलिमेंट प्रेजेंट है, तो सबका मैं चेक कर रहा हूं। तो एन के टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और लगेगी, इससे मेरी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो क्या हो जा रही है, बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जा रही है। तो ये ऑर्डर ऑफ एन के क्यूब तक पहुंच जाएगा। कोई दिक्कत है इसमें? नहीं। ये एन के क्यूब मल्टीप्लाई हुआ, मेरे को एक रेंज मिल गई फोर से टेन, हाँ जी, चेक करूंगा क्या इस वाली लिस्ट में इसका कोई भी एक एलिमेंट प्रेजेंट है, उसने कहा है, फिर इस वाली लिस्ट पे, फिर इस वाली लिस्ट पे, तो एन के टाइम तक मुझे लग सकता है। तो एन के क्यूब इसकी क्या हो गई, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई। ये तो हो गया अपना कौन सा मेथड, ब्रूट फोर्स मेथड, बिल्कुल सिंपल अप्रोच। अब क्या इससे भी बढ़िया अप्रोच हमारे पास है क्या भैया? तो बिल्कुल होगी यार, ऐसा तो है नहीं कि ये सबसे बढ़िया अप्रोच है, नहीं, इससे भी बढ़िया अप्रोचेस है हमारे पास मार्केट में। बता दूं? हाँ जी बता दीजिए। थोड़ा सोच सकते हो, मैं चाहता हूं थोड़ा आप, अगर मैं आपको हिंट दूं, थोड़ा इसमें Heap को इंक्लूड करके सोचने की कोशिश करो कि कैसे इससे Heap अप्लाई हो सकता है। और एक छोटी और हिंट दे देता हूं, मिन Heap से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आप सोच सकते हो तो भैया आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। कैसे, अब हम उस पर आते हैं। ब्रूट फोर्स मेथड में तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसको मिटा दिया मैंने।
अब हम आते हैं अपने ऑप्टिमाइज मेथड में। अब कैसे करेंगे देखो, अब अगर मैं एक बिल्कुल न्यू मेथड अगर आपसे बोलूं, मैं एक काम कर सकता हूं, मेरे पास K लिस्ट है, सबका एक एक एलिमेंट उठा लेता हूं, सबका पहला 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 एलिमेंट उठा लेता हूं, क्योंकि ये क्या है सॉर्टेड ऑर्डर में, ठीक है। तीनों का मैंने एक एक एलिमेंट उठा दिया, तो अगर मैं तीनों का एक एक एलिमेंट उठा दिया तो मेरे पास फोर जीरो फाइव तीनों का एक एक एलिमेंट मेरे पास आ चुके हैं, आ चुके हैं, हाँ जी। अब मैं यहां पे बोल सकता हूं कि इस वाले एलिमेंट की रेंज होगी जीरो से लेके फाइव तक। एक आंसर मिल गया मुझे, एक आंसर मिल गया, हाँ जी। मैंने क्या करा, तीनों का पहला पहला वाला एलिमेंट उठा दिया, ठीक, हाँ जी। तो एक रेंज मिल जाएगी मुझे जीरो से फाइव, हाँ जी। इसका जो मिनिमम एलिमेंट होगा, इसका जो मैक्सिमम एलिमेंट होगा, उससे मेरी रेंज डिफाइन हो जाएगी, हो जाएगी नहीं हो जाएगी, हाँ जी। अगर इसमें अगर दस भी एलिमेंट है, ऐसे में दस भी लिस्ट अगर मुझे दे रखी है, तो मैंने दस एलिमेंट सेलेक्ट किए, जो उसमें से मिनिमम होगा उसको सबसे आगे, जो मैक्सिमम होगा वो सबसे लास्ट में। इससे क्या होगा कि हर एक लिस्ट के एक एक एलिमेंट तो प्रेजेंट हो गई होगा। तो एक रेंज मेरी ये आ सकती है। तो पहली रेंज तो मुझे मिल गई, वो क्या है मेरी जीरो से लेके फाइव तक है, ठीक, हाँ जी। अब मुझे अपने आंसर को क्या करना है, ऑप्टिमाइज करना है, ऑप्टिमाइज करना है। ऑप्टिमाइज आंसर कब होगा, जब ये जो रेंज है मेरे पास, जो ये जीरो से लेके फाइव तक की रेंज है, ये क्या होगी, छोटी होगी। क्या होगी, जब ये कॉम्पैक्ट होगी, मतलब डिक्रीज होगी, तभी तो आंसर मिलेगा, हाँ जी। या तो जीरो फाइव आंसर हो जाए, हाँ जी, या तो ये और डिक्रीज हो, तभी मुझे आंसर मिल सकता है, हाँ जी। तो अगर मैं बात करूं आपसे, ये जीरो से लेके फाइव तक अगर इसको डिक्रीज करना है, इस रेंज को छोटा करना है, डिक्रीज करना मतलब छोटा करना है रेंज को, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, या तो मुझे इस पहले एलिमेंट को इंक्रीज करना पड़ेगा या फिर इस फाइव वाले को डिक्रीज करना पड़ेगा। यही दो केस हो सकते हैं, तभी ये रेंज छोटी हो सकती है, है ना। एक पॉसिबल आंसर तो मैंने जीरो फाइव बोल दिया, ठीक है, क्या पता इससे बेस्ट आंसर हो, वो बेस्ट आंसर कब निकलेगा, या तो ये जीरो वाले को इंक्रीज कर लूं, हाँ जी, या फिर मैक्सिमम वाले एलिमेंट को डिक्रीज कर दूं, हाँ जी। अब मैं आपको यहां पे बोल रहा हूं, यहां पे हम इंक्रीज वाला केस ही सेलेक्ट करेंगे। क्यों करेंगे, अभी कुछ देर में आपको समझ आ जाएगा। देखो मेरे पास जीरो फोर फाइव तीन एलिमेंट है, फोर जीरो फाइव तीन एलिमेंट है, ठीक, हाँ जी। मुझे पता है एक पॉसिबल आंसर यहां पे प्रेजेंट है, ठीक, हाँ जी। मैंने कहा यहां से इस मिनिमम एलिमेंट को हटा दो, इस मिनिमम एलिमेंट को यहां से हटा दो। जब मैं मिनिमम एलिमेंट यहां से हट गया, ठीक है, तो मतलब मैंने क्या करा, इस जीरो वाले एलिमेंट को हटा दिया, हाँ जी। अब इसी लिस्ट के मैंने अगले एलिमेंट को इसके अंदर इंक्लूड करा दिया ताकि रेंज डिफाइन हो पाए। अब मैंने इसके अंदर क्या डाल दिया, नाइन डाल दिया। तो अब न्यू रेंज मेरी क्या बन जाएगी, ये अपडेट होके क्या बन जाएगा, फोर से लेके नाइन तक। सिंपल है, हाँ जी। मैंने क्या करा, सबसे जो छोटा वाला एलिमेंट था उसको हटा दिया। मैंने कहा था ना इसको अगर मुझे इंक्रीज करना, इस वाली वैल्यू को, पहली वाली वैल्यू को अगर इंक्रीज करना है तो क्या करना पड़ेगा, इस मिनिमम एलिमेंट को हटाना पड़ेगा, हाँ जी। जैसे मैंने मिनिमम एलिमेंट को हटाया जीरो को, ठीक है, तो इस वाली लिस्ट का एक एलिमेंट यहाँ पे प्रेजेंट होना चाहिए। अगर इस लिस्ट का मैंने एलिमेंट हटाया तो उसका दूसरा एलिमेंट यहाँ जाना चाहिए, हाँ जी, तभी तो रेंज सही से आएगी, हाँ जी। तो मैंने वो लिख दिया, ठीक है। तो फोर नाइन फाइव में आंसर क्या हो जाएगा, फोर कॉमा नाइन, एक नई रेंज मुझे मिल गई, क्लियर, हाँ जी। अब फिर आगे बढ़ते हैं, जब मेरे पास फोर कॉमा नाइन है, ठीक, मुझे अभी रेंज को और छोटा करना है। अभी मैं देख पा रहा हूं पहले मेरे पास जीरो फाइव था, अब मेरे पास क्या है नाइन फोर। इन दोनों में छोटा कौन है आंसर? अगर मैं आपसे बोलूं फाइव जीरो और नाइन फोर में से कौन सी रेंज छोटी है, इसका अगर मैं डिफरेंस करूं तो पांच, इसका भी डिफरेंस करूं तो पांच, तो अभी तक मैं इसी को अपना आंसर मानूंगा, ठीक। हाँ जी, फिर से वही काम, इस रेंज को और छोटा करते हैं, कैसा होगा, मिनिमम एलिमेंट को हटा दो। तो जब मैंने फोर को हटा दिया, ठीक है, फोर इस लिस्ट से गायब हो सकता है, तो इस वाली लिस्ट का एक एलिमेंट मुझे यहां इंक्लूड करना पड़ेगा जो होगा इसका नेक्स्ट वाला। क्लियर? हाँ जी, तो जब मैंने उसको किया तो ये आंसर क्या बन जाएगा, फाइव से लेके टेन, ये रेंज हो जाएगी। हाँ जी, फिर सेम कहानी कि फाइव टेन जीरो फाइव में से आंसर अभी तक कौन हो सकता है, जीरो फाइव ही हो सकता है, तो उसी को मैंने आंसर रखा। फिर से सेम कहानी, मिनिमम एलिमेंट को हटा दिया, हाँ जी, फाइव को हटाया, हाँ जी, अब इसके नेक्स्ट वाले एलिमेंट को इसके अंदर इंक्लूड करा दिया, तो अब मेरी रेंज क्या बन जाएगी, नाइन से लेके एटीन तक। रेंज पता चल रही है ना, मिनिमम एलिमेंट और मैक्सिमम एलिमेंट। क्लियर? हाँ जी, अभी आप बोलोगे भैया डिक्रीज वाला केस क्यों नहीं करा, अभी थोड़ी देर रुको, अभी समझ आ जाएगा। फिर से सेम कहानी, इस रेंज को और छोटा करते हैं क्योंकि अठारह नौ का डिफरेंस नौ है, इसका पांच है, अभी तक आंसर यही रहेगा। फिर से सेम कहानी, मिनिमम एलिमेंट को हटा दो लिस्ट से, हाँ जी, क्योंकि रेंज को छोटा करना है, क्या करना है, इसको छोटा करना है, ठीक है। तो अगर मैं नाइन को हटाता हूं तो नाइन वाली वैल्यू को इंक्रीज करना पड़ेगा, तो वो उसका अपना अगला एलिमेंट इसके अंदर डाल देगी। अब मैं देख पा रहा हूं मेरी रेंज हो चुकी है दस से अठारह, हो रही है नहीं हो रही है? हाँ जी बिल्कुल हो रही है। फिर से सेम कहानी, फिर से दोहराऊंगा, मिनिमम एलिमेंट को बाहर निकालूंगा, दस को निकाल दिया बाहर, हाँ जी, तो अगर मैं दस को निकाल दिया तो अंदर किसको डालना पड़ेगा, पंद्रह को डालना पड़ेगा। तो अब न्यू रेंज आ गई मेरे बारह से अठारह। क्या ये मेरा आंसर हो सकता है बारह से अठारह वाला? इनिशियली मुझे पांच से जीरो वाला मिला, अठारह से बारह नहीं, अभी भी वही रहेगा क्योंकि उसका डिफरेंस पांच है, इसका कितना है छह, बिल्कुल नहीं हो सकता। फिर से इस रेंज को और छोटा करते हैं, बारह को हटा दिया, हाँ जी, अगर बारह को हटा दिया तो किसको डालना पड़ेगा, उस लिस्ट का कोई ना कोई एलिमेंट यहां जाना चाहिए, हाँ जी, तो बीस को मैंने यहां डाल दिया। तो अब मेरी जो रेंज है वो कितनी बन चुकी है, पंद्रह से लेके तीस तक। क्या ये मेरा आंसर हो सकता है ये रेंज? मुझे पता है ये जीरो फाइव है, ये क्या है, पंद्रह से बीस है, नहीं हो सकता। क्यों? इसका भी पांच है, उसका भी पांच है, वो स्मॉलेस्ट है तो वही आंसर में रहेगा। फिर से सेम कहानी, स्मॉलेस्ट वाले को हटा दो, पंद्रह को हटा दिया, अगर पंद्रह को हटा दिया तो अंदर कौन जाएगा, चौबीस। तो अब नई रेंज क्या बन जाएगी, अट्ठारह से चौबीस। क्या ये आंसर हो सकता है आपका? नहीं हो सकता। फिर से स्मॉलेस्ट वाले को हटा दो, ट्वेंटी को अगर मैंने हटा दिया, सॉरी ट्वेंटी नहीं है अभी स्मॉलेस्ट, एटीन, एटीन को अगर मैंने हटा दिया तो अब अंदर कौन जाएगा, ट्वेंटी टू जाएगा।
क्लियर? हाँ जी, नई रेंज क्या बन जाएगी, ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर। क्या ये मेरा आंसर हो सकता है? इसका डिफरेंस चार है, इसका पांच है, तो अब मेरे पास नया आंसर अपडेट हो चुका है। अब जीरो कॉमा फाइव मेरा आंसर नहीं रहा, मेरा आंसर अपडेट होकर क्या बन चुका है, ट्वेंटी कॉमा ट्वेंटी फोर, क्योंकि Smallest sum मुझे मिल चुका है, कोई दिक्कत नहीं। फिर से सेम कहानी कि अब इससे एलिमेंट हटाओ, ठीक है, जो स्मॉलेस्ट है, तो मैंने ट्वेंटी को हटाया, हाँ जी, जैसे ट्वेंटी को हटाया, ट्वेंटी के बाद कोई एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं है, कोई एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं है। अब इस, अगर इस रेंज का कोई भी एलिमेंट यहां नहीं जाएगा तो मैं रेंज डिफाइन नहीं कर सकता, तो यहां पे मैं अपनी प्रोसेस को रोक दूंगा। कहां पे रोक दूंगा? यहां पे, क्योंकि बीस को मैंने हटा दिया, हाँ जी, मेरे पास दो ही एलिमेंट बचे, एक चौबीस बचा, एक बाईस बचा है, तो चौबीस तो इस वाले का है, बाईस इसका है, इसका कोई भी एलिमेंट नहीं है क्योंकि बीस को मैं हटा चुका हूं, अगला एलिमेंट कोई नहीं है। तो अब मैं यहां पे अपनी प्रोसेस को स्टॉप कर दूंगा और इस तरीके से मेरा आंसर मुझे मिल गया जो मैं फाइनल था ट्वेंटी कॉमा ट्वेंटी फोर। कोई दिक्कत नहीं भैया। अब मैं आपको फिर से सबसे पहले वाले स्टेप पे लेके जाता हूं, जहां पे मैंने कहा था मेरे पास क्या था, जीरो कॉमा फाइव था। मैंने कहा था या तो इसको इंक्रीज करो या तो इसको डिक्रीज करो, यही तो मैं आपको बोल रहा था। हाँ जी, या तो जीरो को इंक्रीज करो या फाइव को डिक्रीज करो। अब मेरे पास इनिशियली जीरो कॉमा फाइव जब रेंज थी तो वहां पे सबसे पहले मैंने क्या करा था, जीरो फोर फाइव तीन एलिमेंट मेरे पास प्रेजेंट है, तो ये रेंज थी, ठीक है। तो मैं फाइव को क्यों नहीं डिक्रीज कर रहा था, उसके पीछे का रीजन क्या था? चलो अगर मैं फाइव को डिक्रीज करना चाह रहा हूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, फाइव वाले एलिमेंट को हटाना पड़ेगा। हाँ जी, ये फाइव वाले एलिमेंट को हटाना पड़ेगा। अगर मैं फाइव वाले को हटाऊंगा तो उसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट कौन आ रहा है, एटीन आ रहा है। क्या आ रहा है, एटीन आ रहा है। और जब एटीन यहां पे आ रहा है तो ये रेंज सिर्फ इंक्रीज ही होगी। ये देखो क्लियर है गोल, क्यों? क्योंकि ये असेंडिंग ऑर्डर में दे रखे हैं। किसमें दे रखे? असेंडिंग। अगर मैं मैक्सिमम एलिमेंट इससे बाहर निकालता हूं तो उसके बाद एक और मैक्सिमम उसके अंदर घुस जाएगा, फाइव से बड़ा एक एलिमेंट घुस जाएगा जो उसको और बड़ा बना देगा। क्लियर? फिर से अगर मैं एक और मैक्सिमम को निकालता हूं, फिर मैं मान लो मैं एटीन को फिर से बाहर निकाला, ठीक, हाँ जी, तो अगर मुझे एटीन को बाहर निकाला तो अंदर कौन घुस रहा है, ट्वेंटी टू घुस रहा है। इसलिए मैंने मैक्सिमम को नहीं निकाला, मिनिमम को निकाला, ताकि मेरी रेंज छोटी हो पाए। I hope आपको ये डाउट क्लियर हुआ है ना। हाँ जी, या तो आप जी इस, इस वाली वैल्यू को इंक्रीज कर सकते हैं या इसको डिक्रीज कर सकते हैं। डिक्रीज का ऑप्शन ही नहीं है। अगर मैं फाइव को बाहर निकालता हूं तो मुझे पता है फाइव से बड़ी वाली वैल्यू अंदर जाने वाली है, जिससे मेरी रेंज हमेशा इंक्रीज ही होगी। इसलिए मैंने क्या करा, मिनिमम वैल्यू को बाहर निकालो। जब मैं मिनिमम वैल्यू को बाहर निकालूंगा, जैसे मैंने अब यहां से जीरो को बाहर निकाला था, जीरो फोर फाइव, जैसे मैंने यहां से जीरो को बाहर निकाला था, ये जीरो, ठीक है, जीरो को बाहर निकालूंगा मुझे पता है जीरो से बड़ा वाला एलिमेंट ही अंदर जाएगा, जिससे ये रेंज डिक्रीज हो सकती है। यहां पे अब अभी आपको ऐसा लग रहा होगा, मान लो अगर यहाँ पे जीरो की जगह अगर थ्री होता मान लो, ठीक है, तब आपको ये अच्छे से विजुअलाइज होता कि जब मैंने इसको बाहर निकाला तो जीरो की जगह अंदर कौन गया, थ्री गया, ये देखो, और रेंज बन जाती है मेरी थ्री से फाइव। तो आपको आंसर क्या होता, कॉम्पैक्ट होते हुए दिखाई देता, डिक्रीज होते हुए दिखाई देता, रेंज छोटी होते हुए दिखाई दी, ठीक है। हाँ जी, तो यही उसके पीछे का रीजन था। I hope यहां तक किसी बच्चे को भी डाउट नहीं होगा। यहां पे मैं ओरिजिनल नाइन लिख देता हूं। तो इस तरीके से हमने अपनी इस प्रॉब्लम को क्या कर दिया, इजीली सॉल्व कर दिया। कोई दिक्कत आई यहां पे नहीं।
इस वाले एग्जाम्पल को देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले थ्री, हर एक रेंज का एक एक एलिमेंट उठा लो, एक एक एलिमेंट, ठीक है। तो यहां से तो मैं रेंज बता सकता हूं वन से सेवन, एक रेंज तो मिल गई, क्लियर। हाँ जी, एक आंसर मुझे मिल चुका है, अभी तक का सबसे स्मॉलेस्ट आंसर यही है, ठीक। सबसे पहला काम क्या होगा, वन को हटा दो जो मिनिमम एलिमेंट होगा। मैंने वन को हटा दिया, अब अंदर कौन जाएगा, टू हो गया। नई रेंज क्या हो जाएगी, टू से सेवन, तो ये यहां पे अपडेट हो जाएगा क्योंकि ये ज्यादा छोटा है, क्लियर। हाँ जी, फिर से सेम कहानी, सबसे छोटे वाले एलिमेंट को बाहर निकालो, टू को बाहर निकाल दिया, हाँ जी, तो यहां पे अभी क्या अंदर जाएगा, फोर अंदर जाएगा, तो अब नई रेंज बन जाएगी मेरी थ्री से सेवन, क्योंकि वो छोटा आंसर है। फिर से सेम कहानी, सबसे छोटे वाले को बाहर निकालो, तो अगर मैं थ्री को बाहर निकाला तो अंदर कौन चल गया, सेवन, क्लियर। हाँ जी, तो सेवन से सेवन, तो मेरी रेंज क्या हो जाएगी, फोर से सेवन, सॉरी, क्लियर है। हाँ जी, ये सेवन था, ओके। फिर से मैंने स्मॉलेस्ट को बाहर निकाला, तो फोर को अगर मैंने बाहर निकाला तो अंदर कौन जा रहा है, सिक्स जा रहा है, तो रेंज क्या हो जाएगी मेरी, सिक्स से सेवन। यहाँ पे भी अपडेट होता रहेगा, रेंज बन चुकी है सिक्स से सेवन, सबसे छोटा। फिर से सबसे छोटे को बाहर निकाला तो सिक्स के बाद कौन जाएगा अंदर, ट्वेल्व जाएगा, तो मेरी नई रेंज क्या बन जाएगी, सेवन से ट्वेल्व। क्या ये अपडेट हो सकता है? नहीं, क्योंकि वो ज्यादा छोटा है। फिर से स्मॉलेस्ट को बाहर निकाला, एट को अंदर डाल दिया, तो नई रेंज बन गई मेरी सेवन से ट्वेल्व ही रहेगी। फिर से सबसे स्मॉलेस्ट को निकाला, सेवन बाहर निकला, जब सेवन बाहर निकला तो उसने एट को डाल दिया, तो रेंज बन गई एट से ट्वेल्व, अभी भी छोटा वही रहेगा। फिर मैंने एट को बाहर निकाला तो अंदर इसने टेन को डाल दिया, तो अभी भी रेंज क्या है, एट से ट्वेल्व ही है। फिर से मैंने सबसे छोटे को बाहर निकाला, एट को, जैसे एट को बाहर निकाला, एट का नेक्स्ट एलिमेंट अब है ही नहीं, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ नहीं जाएगा, तो अब मैं रेंज डिफाइन नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे दो ही एलिमेंट है, तीसरा एलिमेंट आया ही नहीं है। तो यहाँ पे मैं स्टॉप हो जाऊंगा, जो मैंने यहाँ पे आंसर निकला है उसी को मैं फाइनल आंसर घोषित कर दूंगा। कोई दिक्कत आई किसी को यहाँ पे इस स्टेप पे? बहुत ही आसान तरीके से समझा दिया। अगर ये चमक चुका है तो नीचे कमेंट में डाल दीजिए कि हाँ जी भैया क्या हो चुका है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है। अब यहां पे मैं कर क्या रहा था, यहां पे मैं कर क्या रहा था, मुझे यहां पे दो चीजों का ध्यान रखना है। किस चीज का ध्यान रखना है अब उसको देख लेते हैं। ये जो है इसमें से अगर मुझे सबसे पहले मुझे क्या निकालना पड़ता है, जो भी एलिमेंट होते हैं दस बारह आठ, इनमें से जो मिनिमम एलिमेंट है उसको मुझे निकालना होता है, उसी को तो निकालना पड़ता है। हाँ जी, जैसे मेरे पास इनिशियली ये ऐसा था कि थ्री वन थ्री सेवन, और मेरे पास रेंज मुझे पता है कि जो मिनिमम एलिमेंट होगा वो सबसे आगे होगा और जो इस रेंज का सबसे मैक्सिमम होगा वो यहां पे होगा। क्लियर? हाँ जी। अब मैं यहां पे क्या कर रहा हूं, ये इस लिस्ट का सबसे मिनिमम है उसको ढूंढ रहा हूं। अब ये लिस्ट कितनी भी बड़ी हो सकती है, ठीक है। तो अगर मुझे मिनिमम एलिमेंट ढूंढना है तो मैं क्या एक मिन Heap का प्रयोग कर सकता हूं?
मिनिमम एलिमेंट को निकालने के लिए। हाँ जी, तो अगर मैं इससे मिनिमम Heap का प्रयोग करूंगा तो वन बाहर निकल जाएगा। कौन बाहर निकल जाएगा? वन बाहर निकल जाएगा। क्लियर? हाँ जी, जब वन बाहर निकल गया तो वन के अंदर किसको डाला? टू को अंदर डाला है, और उसी हिसाब से ये भी अपडेट होते रहेंगे। क्लियर? हाँ जी, तो यहां पे मैं लिख सकता हूं कि मिनिमम एलिमेंट मेरा टू है और मैक्सिमम मेरा क्या है? सेवन है। क्लियर? हाँ जी, अब वैसी सेम कहानी कि मेरी नई रेंज टू से सेवन बन गई। फिर सेम सबसे मिनिमम को बाहर निकालो, सबसे मिनिमम को बाहर निकाला, टू को बाहर निकाला। हाँ जी, अब सेम कहानी, ये अपने नेक्स्ट वाले को अंदर डाल देगा, तो ये फोर अंदर चला गया। नई रेंज क्या हो जाएगी? नई रेंज क्या हो जाएगी? थ्री से सेवन, क्योंकि अगर इसका मिनिमम ढूंढेगा तो थ्री, थ्री से सेवन। मैक्सिमम में कोई चेंज नहीं हो रहा है, मैक्सिमम में चेंज कब होगा वो भी हम देखते रहेंगे। अब मान लो मैंने इसको निकाला थ्री को, जब थ्री बाहर निकला ये थ्री, ठीक है, तो इसने अपने नेक्स्ट वाले को अंदर डाल दिया, तो इसने सेवन को अंदर डाल दिया, तो नई रेंज क्या हो जाएगी मेरी? फोर से सेवन। क्लियर है? हाँ जी, फिर मैंने फोर को बाहर निकाला, अब जब मैंने फोर को बाहर निकाला तो इसने अंदर सिक्स डाल दिया, तो मिनिमम सिक्स, कोई दिक्कत नहीं। फिर से इसने सिक्स को बाहर निकाला तो अंदर इसने अब ट्वेल्व डाल दिया। अब देखो जैसे इसने ट्वेल्व डाला तो इसमें पूरा चेंज हो जा रहा है। अब नई रेंज क्या हो जाएगी? सेवन से लेके ट्वेल्व तक। क्लियर? हाँ जी, तो यहां पे ये दोनों ही चेंज हो रहे हैं, सेवन भी और ट्वेल्व भी। तो ये मैक्सिमम अपडेट कैसा हो रहा होगा? देखो मुझे सिर्फ एक मिन Heap बनाना है और मैक्सिमम को मैं खुद से अपडेट करवा सकता हूं। कैसे करवा सकता हूं? मुझे पता है कि पहले यहां पे था सिक्स से सेवन, ठीक है, हाँ जी, जब ट्वेल्व अंदर आया, जो भी एलिमेंट इंसर्ट करवा रहा हूं तो उसको मैं मैक्सिमम के साथ भी कंपेयर कर लूं। अगर मैं ये ट्वेल्व बड़ा हुआ तो वो मैक्सिमम को अपडेट कर देगा। अब मीन तो मैं ऐसे निकाल सकता हूं, मिनिमम एलिमेंट तो मैं Heap से निकाल सकता हूं जो कि सेवन। तो मैक्सिमम को हम अपडेट कैसे करेंगे? जो भी मैं एलिमेंट ला रहा हूं उसको मैक्सिमम से कंपेयर भी कर दो। अगर वो एलिमेंट मैक्सिमम से बड़ा होता है तो मैक्स को अपडेट कर दो, बस, कोई दिक्कत आई नहीं। इस तरीके से हम इस प्रोसेस को कर रहे हैं। मिनी Heap का प्रयोग क्यों किया ये पता चला, क्योंकि ऐसा हो सकता है ना, ये दस लिस्ट हो सकती है, आपके एलिमेंट ऐसे हो सकते हैं दो तीन एक ग्यारह सात माइनस दो आठ। अब इसमें से अगर आपको मिनिमम एलिमेंट निकालना तो एक एक करके तो ढूंढोगे नहीं बार बार। हाँ जी, तो मिनिमम एलिमेंट निकालने के लिए क्या कर सकता हूं, मिनी Heap भी बना सकता हूं, ताकि कितने टाइम में मिल जाए वो, लॉग एन टाइम में मिल जाए, अगर इसका साइज मैं एन कंसिडर करूं। क्लियर? हाँ जी, तो इस तरीके से मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा हूं, वरना आपको एन टाइम तक लग सकता है पहले मिनिमम एलिमेंट को ढूंढने में। क्लियर? तो इसलिए मैं मिनी Heap को बना रहा हूं। अब मिनी Heap आपका कैसा दिखेगा? मिनी Heap, मिनी Heap के साथ क्या क्या चाहिए होगा मुझे, और मुझे और क्या क्या चाहिए मुझे ये भी बताना पड़ेगा। मान लो जब मैं इस सेवन को बाहर निकाल रहा हूं, माने इस सेवन को मैंने बाहर निकाला, ठीक है, हाँ जी, इस सेवन को डिलीट मारा, तो इस सेवन को पता होना चाहिए कि उसको इस वाली लिस्ट का अगला एलिमेंट को अंदर डालना है, ये भी उसे पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि सेवन यहां पे भी यहां पे भी है, कौन सी लिस्ट का अंदर जाएगा वो कैसे पता चलेगा। तो वो वाली इंफॉर्मेशन मुझे बतानी पड़ेगी लिस्ट के साथ कि भैया इस वाली लिस्ट का नेक्स्ट एलिमेंट आपको अंदर डालना है, ये भी मुझे पता होना चाहिए, तभी तो बताओगे। मान लो आपने सेवन डिलीट किया, मैंने कहा ना सेवन का नेक्स्ट वाला अंदर जाएगा, हाँ जी, तो सेवन यहाँ पे भी यहाँ पे कौन किसका नेक्स्ट जाएगा वो कैसे पता चलेगा। तो मुझे लिखना पड़ेगा कि अगर ये जीरो लिस्ट है, फर्स्ट लिस्ट है, सेकंड, तो सेकंड लिस्ट का ये नेक्स्ट एलिमेंट अंदर जाना चाहिए, इस तरीके से मुझे बताना पड़ेगा। I hope आपको एक पॉइंट क्लियर होगा। हाँ जी, तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन मुझे स्टोर करानी पड़ेगी किसके अंदर, जो भी मैं मिन Heap क्रिएट करूंगा। तो एक काम करते हैं, सीधा इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे चलते हैं और वहां पे इसको और अच्छे से चमकाने की कोशिश करते हैं।
चलो हम अपनी फर्स्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, smallest range covering elements from K list. अब सबसे पहले मुझे क्या क्या दे रखा है उसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मुझे एक टू डी वेक्टर दे रखा है जिसका नाम है नम्स। क्लियर? हाँ जी, जो अभी एग्जांपल हमने देखा था 4 10 15 24 26, ये मेरा पहला वेक्टर हो गया, ये मेरा अगला वाला वेक्टर हो गया और ये मेरा लास्ट वाला वेक्टर हो गया। और ये मुझे टू डी वेक्टर के फॉर्म में दे रखे हैं, मतलब एक टू डी एरे के अंदर मुझे दे रखे हैं, जिसमें फर्स्ट रो मेरी ये हो गई, सेकंड रो मेरी ये हो गई और थर्ड रो मेरी ये हो गई। क्लियर है? हाँ जी। तो फर्स्ट रो में मेरे 5 कॉलम है, सेकंड रो में मेरे 4 और थर्ड रो में मेरे 4। तो हर एक रो में अलग अलग नंबर ऑफ कॉलम्स मुझे दे रखे हैं। अब मुझे रिटर्न करना है क्या, इस ट्वेंटी कॉमा ट्वेंटी फोर को। रिटर्न टाइप क्या है, वेक्टर ही होगा, जिसमें मैं दो वैल्यू को स्टोर करा के रिटर्न करवा दूंगा। तो सबसे पहले मुझे यहां पे किस चीज की जरूरत होगी, सबसे पहले मुझे चाहिए होगा यहां पे एक मिन Heap. तो मिन Heap हम कैसे बनाते हैं, priority queue integer comma vector int comma greater int. मुझे क्या करना होता है कि इसके जो पहले पहले एलिमेंट है 4, 0 और 5 को, इन सबको किसके अंदर डाल दो, priority queue के अंदर डाल दो। इन्हीं को इसी के अंदर तो डालना है, हाँ जी। और जो उसमें से अब मिनिमम होगा उसी को मैं बाहर निकालूंगा। तो मतलब अगर मैं इसको डायग्राम्स की हेल्प से अगर आपको समझाने की कोशिश करूं तो मुझे क्या क्या करना पड़ेगा यहाँ पे। तो मुझे जो वैल्यूज दे रही है, मतलब ऐसे 4 10 15 18, मान लो 0 6 8 4, इसको मैं 20 लिख देता हूं, और दूसरा दे रखा मुझे 3 5 9 11 14। तो यहां पे क्या करना है, सबसे पहले 4 0 5 को मुझे किसके अंदर डालना है, priority queue के अंदर डालना है, 4 0 और 5 को, ठीक, हाँ जी। और इनमें से मैं मिनिमम को बाहर निकालूंगा। जब मैं मिनिमम को बाहर निकाल दूंगा, हाँ ना, उसके बाद मुझे उसके नेक्स्ट एलिमेंट को अंदर डालना पड़ेगा, ठीक। उसके लिए मुझे क्या क्या चाहिए होगा, मुझे मुझे एक तो पता होना चाहिए ये 0 कौन सी रो पे रखा है, कि zero one two first row पे रखा है और कौन से वाले कॉलम के एलिमेंट्स को अब नेक्स्ट अंदर जाएगा, इन दोनों ही इंफॉर्मेशन को मुझे अंदर स्टोर करा के रखना पड़ेगा। तो यहां पे लिखूंगा इस जीरो का मैं क्या क्या स्टोर कराने वाला हूं, इसका मैं रो और कॉलम इन दोनों ही वैल्यू को भी स्टोर करा के रखूंगा। तो यहां पे मुझे तीन चीजों की रिक्वायरमेंट होगी, एक तो जीरो जो डेटा है उसके साथ वो कौन सी रो पे है और कौन से कॉलम पे, ताकि मैं इस सिक्स को इस जीरो के बाद डाल पाऊं। क्लियर है? हाँ जी। जब ये सिक्स चला गया अंदर तो मान लो अब मैं फोर को निकाल रहा हूं, तो जब मैंने फोर को बाहर निकाला तो फोर को पता होना चाहिए उसको आप अंदर किसको डालना है, तो उसके लिए क्या पता होना चाहिए, फोर का रो भी और कॉलम भी, तो तब जाके मैं इसको एक्सेस कर सकता हूं, क्योंकि मुझे पता है टेन के लिए रो तो सेम होगी, कॉलम एक एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा बस। I hope आपको समझ आ गया होगा। हाँ जी, तो यहां पे मुझे किस कौन सा Data Structure चाहिए होगा, मुझे चाहिए होगा पेयर। तो पेयर की अगर मैं बात करूं तो पेयर चाहिए होगा integer comma pair int comma int, इस तरीके से मुझे पेयर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो ये पेयर किस हिसाब से है उसको भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो सबसे पहले तो मेरा डेटा या फिर मैं वैल्यू जो वो स्टोर करेगा, और ये वाले पेयर किसके लिए, रो और कॉलम को स्टोर कराने के लिए, ये मैंने आपको दिखा दिया। क्लियर? हाँ जी। तो इनकी जगह में क्या आ जाएगा, ये इसको हटा दिया, ये लिख दिया इस तरीके से। चलिए अब मुझे पता है कि भैया जो priority queue बनेगी वो किसके हिसाब से बनेगी, फर्स्ट एलिमेंट के हिसाब से। क्लियर? हाँ जी। जो सब जिसका फर्स्ट एलिमेंट सबसे छोटा होगा वो सबसे पहले बाहर निकला होगा, अगर टाई ब्रेकर होता है तब वो सेकंड वाले पे जाएगा। I hope आपको ये क्लियर होगा। तो इंटीजर मैं ले लेता हूं यहाँ पे मिनिमम, मिनिमम स्टोर कराएगा मिनिमम एलिमेंट को, अब मैक्सिमम कराएगा मैक्सिमम एलिमेंट जो मेरे रेंज में अभी तक है। क्लियर? हाँ जी। For integer i equal to zero से i less than nums dot size i plus plus, यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, insert first element of each row into priority queue into heap, ऐसा करके लिख दिया। चलिए वो मैं यहां पे कर रहा हूं। तो कैसे होगा कि p डॉट पुश, पहले मैं एलिमेंट को डालना है, तो पहले एलिमेंट क्या डालूंगा, सबसे पहले तो मुझे मेक पेयर, हाँ जी, नम्स आई जीरो इस तरीके से निकालूंगा, हाँ जी। और उसके साथ मुझे क्या डालना है, मुझे डालना है रो और कॉलम को भी अंदर, तो रो हो जाएगी आई और कॉलम हो जाएगा उसका जीरो। तो ये मैं priority queue के अंदर पुश कर रहा हूं। क्लियर? हाँ जी। इस तरीके से पेयर के फॉर्म में जा रहे हैं। ये फर्स्ट हो गया, ये हो गया सेकंड का फर्स्ट, ये हो गया सेकंड का सेकंड। क्लियर है? हाँ जी। और उसके बाद मुझे क्या करना है, मैक्सिमम इस वैल्यू को मुझे अपडेट करते हुए डालते जाना है। मैक्सिमम ऑफ Maximum comma nums i comma nums i zero. मैंने कहा था ना मैक्सिमम एलिमेंट को भी मुझे पता होना चाहिए, क्योंकि मिनिमम एलिमेंट तो मैं मिन Heap से निकाल लूंगा, लेकिन मैक्सिमम कैसे निकालूंगा? तो जो भी एलिमेंट मैं इंसर्ट करा रहा हूं उसको मैं मैक्सिमम से कंपेयर करता जाऊंगा। तो जो मैक्सिमम और नम्स आई जीरो में से बड़ा होगा वो मैक्सिमम के अंदर चला जाएगा। तो इसके लिए पहले तो मुझे मैक्सिमम को इनिशियलाइज करना पड़ेगा, तो इसको मैं इनिशियलाइज कर दूंगा इंट मिन से। चलिए ये I hope आपको क्लियर होगा कि इंट मिन से क्यों किया, कि सबसे छोटी वैल्यू डाल दी ताकि जो भी वैल्यू अब मैं डालूंगा फोर जीरो और फाइव में से जो इन में से सबसे बड़ा होगा वो मैक्सिमम के अंदर स्टोर हो जाएगा। अब हम आते हैं अपने Code Part पे, मेन पे। अब सबसे पहले मुझे यहां पे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मुझे निकालना पड़ेगा मिनिमम। मिनिमम क्या हो जाएगा, मैक्सिमम तो अपडेट हो चुका है, तो मुझे पता है जो मिनिमम होगा वो पी के टॉप का फर्स्ट होगा, ऐसे तो निकालूंगा। हाँ जी, अब मैं अपने आंसर को ले लेता हूं वेक्टर इंटीजर, जिसको मुझे रिटर्न करके देना है। ये होगा आंसर जिसका साइज होगा टू, तो इसको इनिशियलाइज कर देते हैं वेक्टर, सॉरी आंसर जीरो के अंदर क्या वैल्यू जाएगी, मिनिमम वाले की, और आंसर वन के अंदर किसकी वैल्यू जाएगी, मैक्सिमम वाले की। चलिए यहां तक तो हमने अपने Code को लिख दिया है बिल्कुल प्यार से। अब हम आते हैं अंदर। अब अंदर क्या करना है उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। तो अब हम चलाएंगे लूप कि भैया वाइल कब तक लूप चलेगा, जब तक मेरी priority queue का जो साइज है वो इक्वल टू इक्वल टू रहे, किसके बराबर, जो मेरे जितने नंबर ऑफ रोज इसके अंदर हैं। तो मैं नम्स डॉट साइज, मतलब priority queue का जो साइज है वो घटना नहीं चाहिए, जितना है उतने हैं। जैसे यहाँ पे फोर जीरो और फाइव, तो इसका साइज फिक्स हो जाएगा priority queue का, तो तीन साइज का तो होना चाहिए। जैसे अगर priority queue का साइज टू हो गया तो ये लूप ब्रेक हो जाए। क्लियर? हाँ जी, इसलिए मैंने इसको किसके इक्वल लिखा है, P, P dot size equal to equal to nums dot size. चलिए अब हम आते हैं अंदर। अब अंदर क्या करना है, सबसे पहले मुझे टॉप वाले एलिमेंट को बाहर निकालना है। उसको कैसे निकालेंगे वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले पेयर को ले लेते हैं और इसको मैं ले लेता हूं एक टाइम के अंदर स्टोर करा लेता हूं। इसके साथ ही मैं दो तीन चीजें और ले लेता हूं, रो, कॉलम और जो भी एलिमेंट निकल रहा है। चलिए तो सबसे पहले टाइम के अंदर आ जाएगा priority queue का जो भी टॉप एलिमेंट है। अब उससे वैल्यू निकालना, एक्सट्रैक्ट करना स्टार्ट करते हैं। पहले पी डॉट पॉप उसे हटा भी दो। हाँ जी, अब उसके बाद मुझे क्या करना पड़ता है, एलिमेंट के अंदर क्या आ जाएगा, मतलब जो भी वैल्यू उसको स्टोर करा के रख रहा है। Temp dot first, row number क्या होगा उस एलिमेंट का वो भी मैं निकाल दूंगा कि टाइम का सेकंड का फर्स्ट, इस तरीके से। और कॉलम नंबर क्या होगा उसका, टेम्प के सेकंड का सेकंड। इस तरीके से मैंने उसकी सारी वैल्यूज को निकाल चुका हूं। जैसे मैंने 4 0 5 को डाला होगा अंदर, तो 0 वाला बाहर निकल के वो एलिमेंट के अंदर चल गया, 0 का रो नंबर कॉलम नंबर इसके अंदर जा चुके हैं। क्लियर? हाँ जी। अब इसके बाद आएगा नेक्स्ट स्टेप कि जब मैं 0 को निकाल चुका हूं, हाँ जी, अब 0 का काम क्या है, अब अपने नेक्स्ट वाले एलिमेंट को इसके अंदर डालना। वो नेक्स्ट एलिमेंट कब जाएगा कि जब वो एग्जिस्ट करता होगा, तो उसका एग्जिस्टेंस का मैं ऐसे पता कर सकता हूं कि अगर column plus one less than होना चाहिए किससे, नम्स रो डॉट साइज से, अगर छोटा है तो भैया बिल्कुल मैं इसको डाल सकता हूं। मैंने क्या करा कि भाई मैंने देखा, देख ली कि इसमें कितने कॉलम होने वाले हैं, ठीक, हाँ जी, तो मुझे पता चलेगा कि भैया इसके अंदर कितने कॉलम है, 4 कॉलम है, ठीक है। तो भैया इस कॉलम की वैल्यू 0 थी, 0 प्लस 1, क्या 1 लेस देन 4 है, हाँ, तभी मैं 9 को एक्सेस कर सकता हूं, है ना, हाँ जी, क्योंकि 0 1 2 3 ये इंडेक्स हुए कॉलम के, हाँ जी, तो ये हमेशा किससे छोटे होने चाहिए, 4 से छोटे होने चाहिए, तभी मैं अगले वाले 9 को एक्सेस कर सकता हूं, है ना, हाँ जी। इसलिए मैंने लिखा है कि कॉलम प्लस 1 की वैल्यू, ये जो 9 का जो इंडेक्स है, है ना, वो छोटा होना चाहिए जो जितने नंबर ऑफ कॉलम यहाँ पे है, तभी मैं इस 9 को एक्सेस कर पाऊंगा, है ना, वरना मैं किसमें चल जाऊंगा, वरना मैं एक ऐसी मेमोरी लोकेशन को एक्सेस करने की कोशिश करूंगा तो मेरा क्या आएगा, सेगमेंटेशन फॉल्ट आ जाएगा, इसलिए मैंने बचा। तो कॉलम को कर दो इंक्रीज, हाँ जी, क्योंकि मुझे 9 को एक्सेस करना है। अब पी के अंदर पुश करवा दो, वही सेम कहानी कि मेक पेयर, हाँ जी, किसको करना है, नम्स रो कॉलम, हाँ जी, क्योंकि रो तो सेम होगी और कॉलम मैं ऑलरेडी इंक्रीज कर चुका हूं, कॉमा मेक पेयर और रो कॉमा कॉलम को भी पुश करवा दो। चलिए ये मैंने करा दिया। उसके बाद मैक्सिमम को अब हम अपडेट कर देंगे कि मैक्सिमम क्या हो जाएगा। मैंने कहा था ना मैक्सिमम हमेशा अपडेट होगा, तो मैक्सिमम हो जाएगा मैक्सिमम ऑफ जो ऑलरेडी मैक्सिमम के अंदर वैल्यू पड़ी है, कॉमा नम्स रो और कॉलम, इस तरीके से। अब मिनिमम क्या हो जाएगा, मिनिमम वैल्यू जो priority queue के टॉप पे पड़ी हुई है, इस तरीके से, इस तरीके से। I hope आपको ये स्टेप क्लियर होगा। अब यहां तक अगर मैं इसको लिख चुका हूं, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। यहां पे मैंने क्या किया, जब मैंने जीरो को बाहर निकाला तो उसके नेक्स्ट वाले एलिमेंट को अंदर इंसर्ट करवा रहा हूं, ये वो स्टेप्स हैं। क्लियर? हाँ जी। जब मैंने ये सब कर लिया, अब मुझे देखना है कि भैया क्या जो मेरे इस आंसर के अंदर जो वैल्यू रखी हुई थी, कहां है आंसर, ये आंसर के अंदर जो वैल्यूज रखी हुई थी, क्या उससे छोटा आंसर, क्या उससे छोटी रेंज मुझे मिली है? If I have if I have got smallest range, तो उसको चेंज चेक कर लेते हैं। उसके लिए क्या करना है कि भैया मैक्सिमम माइनस मिनिमम, अगर क्या होता है, लेस देन होता है मेरा आंसर 1 माइनस आंसर 0 से, तो मतलब इस आंसर को अपडेट करने की टाइम आ गया है, तो आंसर 0 के अंदर चल जाएगा मिनिमम वाला, और आंसर वन के अंदर के चला जाएगा मैक्सिमम वाला। बस इस तरीके से सिंपल स्टेप पे हमने इसको कवर कर लिया। तो ये स्टेप भी हमारा कंप्लीट। हाँ जी, अब हम बाहर आया, बाहर आया और लास्ट में मैं रिटर्न करा दूंगा अपने आंसर को। इसको रन करते हैं। ओके, एक एरर आई है थर्टी नाइन लाइन पे। ओके, ये गलती से लिख दिया, रन किया और अब इसको सबमिट कर देते हैं और ये हमारा सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। I hope आपको कोड अच्छे से चमक गया होगा। तो कोड एक बार आपको पूरा दिखा देता हूं। ये हमारा पूरा कोड रहा, यहां से स्टार्ट किया था हमने। हाँ जी, तो सबसे पहले हमने पेयर लिया इस फॉर्म में। हाँ जी, फिर हमने मिनिमम मैक्सिमम लिया। मैक्सिमम को मैंने इंट मिन से इनिशियलाइज किया। मैक्सिमम वैल्यू मुझे पता है, मिनिमम तो मैं निकाल दूंगा मिन Heap से, लेकिन मैक्सिमम कैसे निकालूंगा? तो जब भी आप एलिमेंट पुश कर रहे होंगे उसी टाइम आप अपडेट कर रहे होंगे मैक्सिमम को। क्लियर? हाँ जी, मैक्सिमम को मैं क्या, क्या कर रहा हूं, हमेशा अपडेट करते हुए जा रहा हूं। तब भी मैं Heap के अंदर एलिमेंट डालूंगा तो मैक्सिमम को उसी टाइम अपडेट कर दूंगा, क्योंकि मिन Heap से आप मैक्सिमम एलिमेंट नहीं निकाल सकते। ठीक है, तो जब आप इंसर्ट करा रहे हो उसी टाइम आप मैक्सिमम को अपडेट करते जाइए। क्लियर? हाँ जी, तो उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद हम लूप के अंदर आ गए इसके अंदर। हाँ जी, यहाँ पे मैंने क्या देखा कि भैया अगर मेरे priority queue का साइज जो मैंने इनिशियली डिफाइन किया अगर वो तीन है तो तीन से छोटा नहीं होना चाहिए। अगर तीन से छोटा होता तो मैं रुक जाऊंगा। तो जब तक इसका size equal to equal to nums dot size के बराबर है तब तक मैं काम करता जाऊंगा। क्लियर? हाँ जी, तो वो काम मैं करता गया। ये क्या है कि जो इनिशियल साइज है, size of priority queue should not decrease. अगर जैसी और डिक्रीज हो गया तो मुझे पता चल जाएगा कि अब मुझे रुक जाना है। क्लियर? हाँ जी, तो मैंने क्या किया, टाइम के अंदर क्या डाला, priority queue का जो टॉप था, हाँ जी, फिर उसको पॉप किया, फिर एलिमेंट को निकाला, रो को निकाला, कॉलम को निकाला। फिर मैंने ये कंडीशंस लिखी है कि अगर column plus one less than हो जाता num, num, nums row dot size, है ना। हाँ जी, उसके बाद तो मैंने सिंपल ये कंडीशन लिखी है, आपको समझ आ गई होंगी, और लास्ट में अपना आंसर रिटर्न करवा दिया। तो इस तरीके से हमने स्टेप बाय स्टेप इस चीज को कंप्लीट किया है। तो चलो चलते हैं वीडियो की ओर वापस। वापस जाने से पहले क्या हम इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं खुद से? जी हाँ, क्या हम इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं? तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, सबसे पहले मैंने priority queue बनाया होगा। हाँ जी, तो अगर मैं इसका वो मान लूं साइज एन इंटू के मान लूं, ठीक है, हाँ जी, क्योंकि इसमें कितना है, K लिस्ट दे रखी है, हाँ जी, और हर रो का साइज है एन, ठीक। तो सबसे पहले इसको बनने में कितना टाइम लगा होगा, इसको ये वाले, ये वाले स्टेप पे मैंने क्या किया, K लिस्ट है, हाँ जी, पहली दूसरी तीसरी, तो इसमें लगा होगा मेरा के लॉग के टाइम, के लॉग के टाइम।
क्लियर? हाँ जी, क्योंकि एक एक एलिमेंट मैंने हर किसी से निकाला है। उसके बाद मैं यहाँ पे आया हूँ, हाँ जी, यहाँ पे कितना टाइम लगा होगा, यहाँ पे मुझे पता है कि भैया जो मेरे priority queue है उसका साइज के है, हाँ जी, उसी में मेरा सारा टाइम इन्वेस्ट होने वाला है, हाँ जी। तो अब उसके अंदर टोटल कितने इंसर्शन डिलीशन होने वाले हैं मुझे पता है, उसके अंदर टोटल एन इंटू के, ठीक, हाँ जी, और लॉग के, ये इसकी अब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होने वाली है, क्योंकि एक एक करके मैं सारे एलिमेंट देखूंगा, टोटल मेरे एन के एलिमेंट्स है, वही इंसर्शन डिलीशन इसके अंदर होते रहेंगे। तो इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी एन के लॉग के यहाँ पे और के लॉग के हमारा ये जो ऊपर निकल रहा था, इन सब का अगर मैं सम करूंगा तो एन के लॉग के मेरी क्या निकल जाएगी, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकल जाएगी। के क्या है कि नंबर ऑफ रोज कितने हैं मेरे, या फिर K लिस्ट, और ये एन क्या है कि हर उसमें कितने कॉलम्स हैं, उनको अगर मैं एन कंसिडर करूं। तो चलो अब बढ़ते हैं वीडियो की ओर वापस।
अब हम आते हैं अपनी सेकंड प्रॉब्लम में। सेकंड प्रॉब्लम बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके होने वाली है। अगर आप इसका सॉल्यूशन ऑनलाइन देखने जाओगे तो भैया आपके सर के ऊपर से निकलेगा। तो प्लीज इस वाली प्रॉब्लम को बहुत ही ध्यान से सुनना, स्टेप वाइज स्टेप जानने की कोशिश करना कि प्रॉब्लम कह क्या रही है और इसका आंसर हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं और इसको सॉल्व करने के पीछे के इंट्यूशन हमारी क्या थी। तो पहले हम प्रॉब्लम को पढ़ लेते हैं कि construct target array with multiple sum. तो मुझे एक टारगेट एरे दे रखा है, वो कह रहा है क्या आप इस टारगेट एरे को अचीव कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो आपको रिटर्न वन करना है, नहीं कर सकते तो रिटर्न जीरो करना है। अब प्रॉब्लम क्या है पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। मान लो आपके पास नाइन थ्री फाइव, वो कह रहा है आपको इसको अचीव करना है, कहां से? कि ओरिजिनली आपको एक एरे दिया हुआ होगा, हाँ जी, इतने ही साइज का, हाँ जी, और उसमें जो एलिमेंट्स होंगे वो सारे वन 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 होंगे। क्लियर? हाँ जी। क्या इस वन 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 को मैं कन्वर्ट कर सकता हूं इस नाइन थ्री फाइव में? अब कन्वर्ट कैसे करना है, उसने कन्वर्जन की कुछ टेक्निक मुझे दे रखी है। उसने बोला है कि आप क्या कर सकते हैं कि पूरे एरे का सम निकाल सकते हैं, पूरे एरे का वन टू थ्री, हाँ जी, और उस थ्री को किसी भी इंडेक्स पे अपडेट कर सकते हैं। तो मान लो मैंने इस वाले इंडेक्स पे उसको अपडेट कर दिया, तो मेरे पास अब ये एरे बन चुका है वन थ्री फाइव वन। क्लियर? हाँ जी, मैंने वन टू थ्री निकाला, हाँ जी, जो भी समय है मैं उसको किसी भी इंडेक्स पे अपडेट कर सकता हूं, तो मैंने उसको इस वाले इंडेक्स पे अपडेट कर दिया, तो मेरे पास क्या आ गया वन थ्री वन। इजी है, हाँ जी। फिर से मैं सेम स्टेप यहां पे भी लगा सकता हूं कि अब ये जो नया एरे आया इसका सम निकाल सकता हूं थ्री फोर और फाइव, हाँ जी, किसी भी इंडेक्स पे उसको अपडेट कर सकता हूं, तो मैंने इस इंडेक्स पे उसको अपडेट कर दिया। फिर से सेम कहानी कि इस एरे का सम निकालो पांच तीन आठ एक नौ, उस नाइन को आप कोई से भी इंडेक्स पे अपडेट कर सकते हो।
और इस तरीके से मैंने 935 को अचीव कर लिया जो वो मुझसे मांग रहा था। और इस तरीके से आपका आंसर मैं रिटर्न वन करा दूंगा कि हाँ, कि जब मेरे पास इनिशियल एरे 111 है तो उसको मैं कन्वर्ट कर सकता हूं 935 में। और कन्वर्जन की टेक्निक उससे बता रही है कि एरे का आपको सम निकालना है और उस सम को आप किसी भी इंडेक्स पे अपडेट कर सकते हैं। तो क्या आप इससे ये बना सकते हैं? अगर बना सकते हो तो वन रिटर्न करो, नहीं बना सकते तो रिटर्न जीरो करो। इस एग्जाम्पल को देखते हैं। एट फाइव मुझे दे रखा है, बहुत प्यारा सा है, क्लियर? हाँ जी। तो ओरिजिनल एरे इसी साइज का होगा, दो साइज का वन वन। क्या मैं इस वन वन को एट फाइव में कन्वर्ट कर सकता हूं, मुझसे पूछा गया। तो कैसे करूंगा वो देखते हैं। तो वन और वन कितना आता आपका? टू आता है। तो मैंने क्या करा, टू को मैंने सेकंड इंडेक्स पे अपडेट कर दिया, इस वाले इंडेक्स। फिर से वन और टू कितना आता सम? थ्री आता है। तो थ्री को मैंने इस वाले इंडेक्स पे अपडेट कर दिया। थ्री और टू कितना आता है? फाइव आता है। तो फाइव को मैंने इस वाले इंडेक्स पे अपडेट कर दिया। फाइव और थ्री कितना आता है? एट। और एट फाइव मैंने आंसर निकाल दिया। तो आप बता सकते हैं कि इसको मैं अचीव कर सकता हूं अगर मेरे पास ओरिजिनल एरे वन वन हो, तो इसका आंसर भी रिटर्न वन होगा। भैया ऐसे तो सारे आंसर पॉसिबल है, नहीं नहीं नहीं, ये जरूरी नहीं है मेरे दोस्त। अगर आपके पास एक एरे ऐसे दे रखा है वन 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 टू, इसको आपको अचीव करना है, कैसे करोगे? ओरिजिनल एरे क्या होगा? इतने ही साइज का होगा, हाँ जी, और सारे एलिमेंट क्या होंगे? वन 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 होंगे। अब अगर मैं इसके सारे एलिमेंट का सम निकाल दूं कितना आएगा? फोर आएगा। तो फोर को कहां पे अपडेट करोगे? क्योंकि फोर की तो रिक्वायरमेंट ही नहीं है। हाँ जी, तो मतलब इससे ये आंसर पॉसिबल नहीं है, तो इस केस में रिटर्न जीरो देना है। क्लियर है? हाँ जी, कि वन टू थ्री फोर है ना, फोर को कहां पे अपडेट करूं? अगर फोर को मैंने किसी इंडेक्स पे अपडेट कर दिया तो मैं ये साले एरे को अचीव ही नहीं कर पाऊंगा, तो इसका आंसर रिटर्न जीरो। तो भैया ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करेंगे फिर? मेथड क्लियर है? हाँ जी। प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या बोल रही है वो क्लियर है? हाँ जी। अब इसके सॉल्यूशन पार्ट में हम चल सकते हैं, सोचने की कोशिश कर सकते हैं कि इसका सॉल्यूशन उन्होंने कैसा सोचा होगा। ठीक, हाँ जी। अब एक सॉल्यूशन अगर जो हमारे दिमाग में आ सकता है भैया एक काम करते हैं, जब मेरे पास वन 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 है, ठीक है, मुझे पता है इसका सम कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है, तो मुझे थ्री की रिक्वायरमेंट है तो मैंने उसी इंडेक्स पे अपडेट कर दिया, ठीक है। फिर मैंने वन थ्री वन फाइव आ रहा है तो मुझे पता है मुझे फाइव की रिक्वायरमेंट है तो मैंने उसी इंडेक्स पे अपडेट कर दिया। फिर मैंने पांच तीन आठ एक नौ निकाला, मुझे पता है नाइन की रिक्वायरमेंट है तो मैंने उसी इंडेक्स पे अपडेट कर दिया, और इस तरीके से मैंने अपना आंसर निकाल दिया। ये अप्रोच हम सोच सकते हैं। मैंने क्या करा, वन टू थ्री निकाला, मुझे पता थ्री की रिक्वायरमेंट है मुझे इस वाले इंडेक्स पे, तो उसको मैंने वहीं पे अपडेट कर दिया। फिर सम निकाला, वही प्रोसेस मैं करता गया, मुझे मेरा आंसर मिल गया। क्या आपको लगता है ये मेथड हर एक क्वेश्चन पे एप्लीकेबल होगा? मैं आपसे पूछ रहा हूं, मुझे नहीं लगता। अभी इस पे देख लेते हैं। देखो कुछ देर के लिए ये वाला भूल जाइए, ठीक। हाँ जी, मेरे पास ओरिजिनली वन वन था, हाँ जी। अब मैं अगर बोलूं वन वन टू, मेरे पास क्या आ रहा है, टू आ रहा है। अब टू को मैं कहां पे अपडेट करूं? मैं टू की तो रिक्वायरमेंट कहीं पे भी है, यहां पे भी हो सकती है, यहां पे भी हो सकती है, एग्जैक्टली टू तो कोई कहीं पे भी नहीं चाहिए। हाँ जी, तो मान लो अगर मैंने वन वन टू आया और टू को मैंने इधर को अपडेट कर दिया फर्स्ट इंडेक्स पे, तो तब क्या होगा? फिर मैंने टू और वन निकाला, कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है। थ्री को किधर को अपडेट करूं? तो मान लो मैंने उसको इधर को अपडेट कर दिया। टू और थ्री कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है, फाइव को इधर अपडेट कर दिया। और टू और फाइव कितना आ रहा है, सेवन आ रहा है। अब तो आप इसको अचीव ही नहीं कर पाओगे एट फाइव को। अब सात पांच बारह, तो बारह की तो रिक्वायरमेंट ही नहीं है। तो इस मेथड से आपकी गलती हो गई। क्या हो गई, मिस्टेक हो गई, हो गई ना। क्यों? क्योंकि यहां पे मुझे कंफ्यूजन था कि यहां से मैं क्या ये वाला स्टेप लूं या फिर ये वाला स्टेप लूं। ओरिजिनली वन वन था, हाँ जी, सम टू आ रहा था, हाँ जी, सम टू को मैं कहां पे डालूं, पहले इंडेक्स पे डालूं या सेकंड इंडेक्स पे डालूं, कहां पे डालूं टू को, यहां पे डालूं या फिर यहां पे डालूं, वो कैसे डिटरमाइन करूंगा? वो तो कंफ्यूजिंग स्टेप है ना। हाँ जी, क्योंकि टू की एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट मुझे भी नहीं पता कहां पे होने वाली है। तो मतलब इस प्रोसेस से जाना मेरे लिए थोड़ा हानिकारक हो सकता है कि अगर मैं सीधा इस तरीके से प्रोसेस को फॉलो करता हूं। लग रहा है? हाँ जी, कंफ्यूजन है ना? हाँ जी, एक गलत स्टेप आपका आंसर नहीं निकलेगा और आप आंसर में लिख दोगे कि आंसर पॉसिबल नहीं है, लिख दोगे नहीं? हाँ जी, तो गलत हो गया ना? हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल हो गया। तो चलो इसको समझने की कोशिश करते हैं, एक बड़ा सा एग्जाम्पल प्यारा सा, इससे समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं एक काम करता हूं, क्या मैं इस वाले को अचीव कर सकता हूं? तो इसके लिए क्या होगा, इनिशियली सॉरी इनिशियली ये होगा वन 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 वन। क्या मैं इसको अचीव कर सकता हूं? तो मैंने कर लिया, फोर आएगा, वन टू थ्री फोर, हाँ जी, बाकी में कोई चेंज नहीं। सेवन सम आएगा, उसको मैंने यहां पे अपडेट कर दिया। दस आएगा, मैंने इसको यहां पे अपडेट कर दिया। थर्टीन आएगा, थर्टीन को मैंने यहां पे अपडेट कर दिया। फिर तेरह दस तेईस चौबीस पच्चीस, पच्चीस आया, मैंने यहां पे अपडेट कर दिया। और फिर मेरा थर्टी सेवन आया, sum twenty five ten thirty five thirty six thirty seven. इस तरीके से मैंने अपने आंसर को अचीव कर लिया। भैया ये स्टेप तो आपने रटे हुए, <laughs> बात तो सही है, हाँ जी, पर मैं निकालूंगा कैसे? इस वाले एग्जांपल से आपको क्लियर हो जाएगा। तो एक काम करता हूं, इसको मैं एरे की फॉर्म में बना देता हूं ताकि आपको भी देखने में अच्छा लगे।
अब देखो यहाँ पे हमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। मुझे पता है मेरे पास वन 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 है, ठीक है। यहां से जब मैं इनका सम कर रहा हूं तो मैंने फोर को यहां पे अपडेट किया, हाँ जी, फिर मैंने इनका सम किया तो सेवन को मैंने यहां पे अपडेट किया, फोर फाइव सिक्स सेवन, फिर सेवन का इन सब का सम निकाला, टेन को मैंने यहां पे अपडेट किया। लेकिन यहां पे गलती क्या हो सकती है, ऐसा भी तो हो सकता है कि मेरा one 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 four sum आया, अगर मैंने फोर को यहां पे अपडेट कर दिया होता तो मेरा आंसर क्या हो जाता, रॉन्ग हो जाता, गलत हो जाता, और फिर मैं कभी इस टारगेट को अचीव ही नहीं कर पाता, सिर्फ एक सिंगल स्टेप के मिस्टेक से। तो क्या है हो रहा है यहां पे कि जब मैं यहां इस वन वन से अपने टारगेट को अचीव करने की कोशिश कर रहा हूं और एक भी गलत स्टेप हो गया तो मेरा आंसर निकलेगा ही नहीं, हमारा आंसर निकलना इंपॉसिबल हो जाएगा, नेक्स्ट टू इंपॉसिबल। तो यहां पे एक सिंपल सी स्ट्रेटजी हम क्या यूज कर सकते हैं कि भाई जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली क्या कर दो, टेढ़ी कर दो, और घी फिर आराम से निकल जाएगा, थोड़ा इधर उधर गिरेगा पर निकल जाएगा। क्लियर? तो वही काम मैं यहां पे भी करने वाला हूं। क्या? क्योंकि यहां पे कंफ्यूजिंग स्टेट है, क्योंकि मुझे नहीं पता कि फोर को मैं कौन से इंडेक्स पे अपडेट करूं, इस पे करूं, इस पे करूं, इस पे करूं या इस पे करूं। फिर अगर मान लो मैंने यहां पे सही भी कर दिया, फिर वहां पे जो सम आएगा सेवन, उसको कहां पे अपडेट करूं। एक गलत स्टेप पे मैं आंसर ही नहीं निकाल पाऊंगा, जिससे मेरा आंसर गलत निकल जाएगा। तो मैं यहां पे एक काम कर सकता हूं कि मैं इस तरीके से ना जाते हुए इसको रिवर्स तरीके से भी सॉल्व कर सकता हूं। जी हाँ, उल्टे तरीके से। मुझे ये तो दे रखा है ना ten twenty five one thirty seven, ten twenty five one thirty seven, क्या इससे मैं इस वन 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 को अचीव कर सकता हूं? इन स्टेप को अगर मैं रिवर्स ऑर्डर में पीछे जाता जाऊं, क्या मैं इसको अचीव कर सकता हूं? मेरे पास ten twenty five one thirty seven question में, हाँ जी, क्या इससे मैं वन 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 को बना सकता हूं? हाँ जी। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, हमेशा अगर मैं इसको हटा दूं तो मुझे पता होना चाहिए क्या मैं इस वाले स्टेप से इस स्टेप पे जा सकता हूं, ठीक, हाँ जी, कैसे जाएंगे? फिर अगर मैं इस स्टेप पे पहुंच गया तो क्या इस स्टेप से मैं इस स्टेप पे जा सकता हूं? ऐसे करते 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 अगर मैं वन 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 पे पहुंच गया तो मेरा आंसर निकल जाएगा। अब वो कैसे होगा उसको हम समझते हैं। अगर मैं बात करूं इस स्टेप से मैं इस स्टेप में कैसे आया हूं, अगर मैं आपसे जनरल बोलूं, इसमें मैंने क्या होगा टेन ट्वेंटी फाइव वन वन इन सबको ऐड किया होगा, हाँ जी, और वो एडिशन होकर कहां पे आया, थर्टी सेवन यहां पे आया। अब बाकी जो एलिमेंट है उनमें कोई भी चेंज नहीं होता। अगर मैं वन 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 की बात करूं, इसका सम फोर आ रहा है, तो चेंज एक ही स्टेप पे हो रहा है, बाकी सारे स्टेट अनचेंज रहते हैं। अगर मैं इसकी बात करूं तो इन सबका सम सेवन है, क्योंकि एक ही जगह में चेंज करना है, बाकी अनचेंज रहते हैं। क्लियर? हाँ जी। अब वो अनचेंज वाला कौन सा होगा, अनचेंज वाला कौन सा होगा, ये वो अनचेंज है, ठीक है। और चेंज सिर्फ कौन हुआ है, थर्टी सेवन हुआ है। तो चेंज वाला मैं इजीली आइडेंटिफाई कर सकता हूं कि जो इस स्टेप में मैक्सिमम एलिमेंट होगा वही मेरा चेंज हो रखा होगा। कौन सा, जो इस स्टेप में मैक्सिमम एलिमेंट हो रखा है वही मेरा चेंज हो रखा है। देखो वन से थर्टी सेवन, बाकी सब अनचेंज है। भैया मैक्सिमम एलिमेंट ही क्यों? क्योंकि मैंने इन 10, 25, 1, 1 इन सब का जो सम है उसको यहां पे डाला है, इन सब का सम यहां पे डाला है। अब बाकी एलिमेंट वैसे ही कॉपी किए, तो इसका मतलब है ना अगर इन सब का सम कर दूं 10, 25, 1, 1, इन सब का अगर मैं एक सम निकाल दूं तो बाकी जितने भी एलिमेंट यहाँ पे होंगे सब उससे छोटे ही होंगे। हाँ जी, तो बाकी एलिमेंट तो मैंने कॉपी किए हैं और उसको 37 को यहाँ पे लिखा है। हाँ जी, तो इस तरीके से कह सकता हूं कि जो सबसे बड़ा वाला एलिमेंट है वही मेरा चेंज हो रखा होगा। हाँ जी, बोल सकता हूं। हाँ जी, तो मैं यहाँ पे एक चीज लिख देता हूं, मैक्सिमम एलिमेंट। ठीक है, मुझे पास ये वाली स्टेट है, इस स्टेट से मुझे इस स्टेट पे जाना है। मुझे पता है 10, 25, 1, 1, इसमें कोई चेंज नहीं होगा, चेंज होगा 37 से 1 पे। पर मुझे पता कैसे चलेगा कि 37 को 1 में कन्वर्ट करना है, ये कैसे पता चलेगा? जब मैं 10, 25, 1, 1 पे हूं तो मुझे पता कैसे चलेगा कि 10, 10, 1, 1, 1, 1 तो सेम है, लेकिन 25 को कन्वर्ट करना है 13 में, ये कैसे पता चलेगा? मैंने कहा इसको पता करना बहुत ही आसान काम है। कैसे? मैं अगर इन सब का सम निकाल दूं, ये वाला, ये वाली जो है इसका, इसको अगर मैं सम बोल दूं, सम बोल सकता हूं, हाँ जी, 37, 1, 25, 30, 10, इसका सम 73 आ रहा है। क्लियर? हाँ जी। उससे अगर मैं 37 को हटा दूं तो उसको बोलूंगा मैं रिमेनिंग सम। तो रिमेनिंग सम क्या है आपका कि सम माइनस मैक्सिमम एलिमेंट, वो कितना है आपके पास? मैक्सिमम एलिमेंट है मेरे पास 37, यही तो है। हाँ जी, तो रिमेनिंग सम आया है मेरे पास 36। क्लियर है? हाँ जी। मैंने क्या कहा, अगर मुझे रिमेनिंग सम निकालना है, क्यों निकाला भी थोड़ी देर में समझ आएगा, ठीक है। 25, 10, 1, 37, ये तो इसको तो मैं सम बोल दे रहा हूं 73। क्लियर? हाँ जी। रिमेनिंग सम किसको बोल रहा हूं? 37 को हटा के बाकी एलिमेंट जिनका सम, वो क्यों निकाला अब इस टाइम मैं आपको बताता हूं। देखो मुझे नहीं पता इस एलिमेंट इसकी वैल्यू क्या होने वाली है, इसकी वैल्यू क्या होने वाली है, इसकी वैल्यू मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे पता है कि बाकी जो एलिमेंट है वो सेम टू सेम कॉपी होने वाला है। क्लियर? हाँ जी। तो मैं लिख सकता हूं कि जो ये एलिमेंट है, अगर इसको मैं एलिमेंट बोल दूं, एलिमेंट बोल सकता हूं इसको एलिमेंट, हाँ जी, प्लस ये जो है 10, 25, 1, ये क्या है? ये रिमेनिंग सम ही तो है। 10, 25, 1, ये रिमेनिंग सम ही तो है। हाँ जी, अब आया समझ? हाँ जी। ये किसके बराबर है? जो मेरा मैक्सिमम एलिमेंट होने वाला है, इसी के बराबर तो है ये। अगर आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है क्या इस स्टेप? हाँ जी। मैंने कहा 25, 10, 35, 36, 1, 37, 37 ऐसी तो आया है। हाँ जी। तो remaining sum plus element equal to maximum element, ये दोनों बराबर ही तो है। हाँ जी भैया, बराबर ही है, है ना। मैंने क्या कहा कि भैया जो मेरा एलिमेंट है, element plus remaining sum equal to किसके बराबर है? 37। और भैया ये रिमेनिंग सम में कैसा है? क्योंकि भैया ये चेंज नहीं हुए, ये उसी स्टेप में, ठीक है, चेंज सिर्फ ये 37 वाला होता है। आप देख पा रहे हो 10 25 1 चेंज नहीं हुआ, सिर्फ चेंज कौन हुआ है, 37 हुआ है, ठीक है। तो अगर मैं इस सम में से 37 को हटा दूं तो रिमेनिंग सम निकल जाएगा मेरे पास। हाँ जी, तो रिमेनिंग सम भी यहाँ पे उतना ही है, यहाँ पे भी उतना ही है। क्लियर? हाँ जी, जिससे मैं इस, इसकी वैल्यू निकाल सकता हूं, क्योंकि यहाँ पे तो मुझे दिख रहा है वन, पर वन निकला कैसे, वो ऐसे निकला है। तो एलिमेंट को मैं डायरेक्ट ऐसे ले सकता हूं कि एलिमेंट इक्वल टू, एलिमेंट की वैल्यू कैसे निकालूंगा मैं, कि maximum element minus remaining sum, ऐसे करके मैंने अचीव कर लिया एलिमेंट की वैल्यू को। मैक्सिमम एलिमेंट क्या है, 37 है, और रिमेनिंग सम कितना है मेरे पास, 36 है, तो क्या निकल गया, वन निकल गया। तो यहां पे ऐसे करके मेरा वन निकल गया, बाकी सारे एलिमेंट में कोई दिक्कत नहीं आई है। अब इस स्टेप से इस स्टेप में कैसे जाऊंगा, ये तो निकाल दिया मैंने 10 25 1 1, ठीक। हाँ जी, यहां पे भी सेम कहानी कि आप मैक्सिमम एलिमेंट को पहले ढूंढो। मैक्सिमम एलिमेंट कौन है, 25 है। अब आप इसको एक ही स्टेप में भी लिख सकते हैं, अगर मैं आपको विजुअलाइज कराने की कोशिश करूं, ठीक है। मुझे पता है सिर्फ इसमें चेंज हुआ होगा, बाकी हर कोई अनचेंज्ड है, बाकी हर कोई अनचेंज्ड है। ये वाली वैल्यू कैसे निकालूंगा, देखो इसको डायरेक्ट भी निकाल सकते हो कि 10 11 12, 10 11 12, 12 को 25 में से माइनस कर दो, क्योंकि रिमेनिंग सम तो वही है ना, एलिमेंट की वैल्यू निकल गई आपकी, तो 13 निकल गया। ये maximum element minus remaining sum, remaining sum क्या है, 25 को हटा के 10 11 12 उसको हटा के, तो आपको आपके पास आंसर आपका क्या मिल गया, 30 मिल गया। तो आप इस स्टेप पे पहुंच गए, क्लियर। अब इस स्टेप से इस स्टेप पे जाना है, सेम कहानी यहां पे भी फॉलो होगी कि एलिमेंट, हाँ जी, इस स्टेप में मैक्सिमम एलिमेंट कौन सा है मेरा, 13 है, ठीक। 13 क्या है, इन सब का सम है, ठीक है। मुझे पता चेंज सिर्फ ये हुआ है, ये बाकी स्टेप कोई भी अनचेंज है, है ना। हाँ जी, तो ये कैसे निकलेगा, 13 माइनस क्या होगा, 10 11 12 रिमेनिंग सम वाले, या फिर जिनको मैं अनचेंज भी बोल सकता हूं, क्या निकल गया, 1 निकल गया। तो मैं अब इस स्टेप पे पहुंच गया। इस स्टेप का भी सेम कहानी, एलिमेंट कैसे निकलेगा, मैक्सिमम एलिमेंट क्या है, 10 है, माइनस 1 2 3, तो कितना आया, 7, तो 10 7 में चेंज हो गया, बाकी कोई चेंज नहीं हुआ है। इस स्टेप से इस स्टेप में कैसे जाऊंगा, सेम कहानी, मैक्सिमम एलिमेंट कहां पे है, minus remaining sum 1 2 3, तो क्या आ गया, 4 आ गया। तो 7 अपडेट हो गए, 4 बन गया। फिर 4 से मैं इस वाले स्टेप में कैसे जाऊंगा, क्योंकि मुझे पता है इसमें मैक्सिमम एलिमेंट 4 है, 4 किसमें चेंज होगा, वो वैल्यू कैसे निकलेगी, बाकी तो कॉपी हो जाएंगी, ये वैल्यू कैसे निकलेगी कि 4 minus 1 2 3 remaining sum, वन। और जैसे ही मुझे ये एरे मिल गया जिसमें सारे एलिमेंट वन वन है, तो मुझे मेरा आंसर मिल चुका है। बिल्कुल इजी स्टेप में आपको ये सॉल्व करके मैंने दिखा दिया, कोई दिक्कत आई नहीं। मैंने क्या किया, इस स्टेप से इस स्टेप में कैसे जाऊं, इससे इधर, इससे इधर, ऐसे ऐसे करके मैं ऊपर करता गया। अगर डायरेक्ट यहां पे अगर आपको स्टेप समझाऊं ना, ये वाली वैल्यू कैसे निकाली, 37 माइनस इन सबको, maximum element minus remaining sum, तो मुझे मेरा ये वन मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि इन सब का सम ये है। हाँ जी, आप खुद भी अगर देखो ये चार एलिमेंट है, इनका सम ये 37 है, ठीक है। ये वाला अगर पोर्शन हटा दूं तो मुझे डायरेक्ट यही तो मिल जाएगा। अगर ये वाला पोर्शन हटा दूं इसमें से तो ये तो मिलेगा। हाँ जी, 37 माइनस 36 वन, वही मैंने किया। फिर यहाँ पे भी सेम कहानी कि 25 में से 10 11 12, 12 हटाऊंगा 13 मिल जाएगा। फिर यहां से इधर कैसे जाएगा, मैक्सिमम एलिमेंट को उठाया, रिमेनिंग सम को हटा दिया। इस तरीके से मैं ऊपर ही चलता गया, मुझे मेरा आंसर मिल गया। अगर आप वन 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 तक पहुंच पा रहे हो तो आपको आपका आंसर मिल चुका है। अब भैया ये हर केस में तो पॉसिबल नहीं होगा कि मैं वन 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 तक पहुंच पाऊं, तो वो कौन से केस होंगे जहां पे मैं अटक जाऊंगा, वो भी तो केस निकलेंगे जब आंसर ही पॉसिबल नहीं होगा। यहां पे तो मुझे दिख गया ना कि यहां तक मैं आंसर में पहुंच पा रहा हूं। मैंने कहा वो केस भी बहुत ही सिंपल है। वो केस क्या होने वाला है उनको मैं यहीं पे आपको लिख के दिखा देता हूं। देखो वो क्या होगा उसको आप डिस्कस करते हैं। देखो अगर इसको थोड़ा, हाँ देखो वो स्टेप क्या होगा उसको मैं डिस्कस कर लेता हूं। अगर आपका किसी भी स्टेप में जो भी मेरा रिमेनिंग सम है, ठीक, हाँ जी, ये आपको ऐसे ही समझ आ जाएगा, ठीक। अगर रिमेनिंग सम की value less than equal to zero हो जाए तो आपका आंसर कभी नहीं निकलेगा, या फिर रिमेनिंग सम की value greater than equal to maximum element से हो जाए तो आपका आंसर कभी नहीं निकल सकता, तो आप रिटर्न जीरो बोल दोगे। अगर किसी भी स्टेप में आपके साथ ये काम हो रहा है, ये वाला कांड अगर किसी भी स्टेप में हो रहा है तो आपका आंसर नहीं निकल सकता। ऐसा कैसे भैया, ये remaining sum less than equal to zero और, और remaining sum greater than equal to maximum element. देखो ये कैसे निकले, पहले रिमेनिंग सम क्या है, पहले मेरे पास हमेशा वन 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 होगा, होगा नहीं होगा, हाँ जी भैया, ये टारगेट मुझे अचीव करना है, ठीक, हाँ जी। अगर मैं आपको यहां पर गौर देने के लिए बात करूं, रिमेनिंग सम मैंने कैसे निकाला, सम माइनस मैक्सिमम एलिमेंट, ठीक है, हाँ जी, कि सम में से मैक्सिमम एलिमेंट को हटा दो, ठीक, हाँ जी, कि सम में से अगर मैं इसको सम बोलूं, इसमें से मैक्सिमम एलिमेंट को हटा दो, अगर मैक्सिमम एलिमेंट को हटा दूंगा तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव एलिमेंट ही नंबर बन, बनना चाहिए मेरे पास, हाँ जी। अगर पॉजिटिव नहीं बनता है और नेगेटिव बन जाता है तो आंसर ही पॉसिबल नहीं है फिर तो, बिल्कुल लॉजिकल है ये चीज।
ये वाला स्टेप को अगर आप ध्यान से देखने की कोशिश करोगे, ये वाला, तो रिमेनिंग सम क्या है, सम माइनस मैक्सिमम एलिमेंट। इस सम में से मैक्सिमम एलिमेंट को हटा दो। सम क्या है, इन सब का सम है, हाँ जी, उसमें से अगर मैं 37 को घटा दूंगा, ठीक है, कुछ तो मिलना चाहिए मेरे पास कोई पॉजिटिव नंबर, हाँ जी, नहीं मिलता है तो भैया रिटर्न जीरो, क्लियर, हाँ जी। और वही सेम चीज कि भैया अगर आपका remaining sum greater than equal to maximum element आ जाता है फिर भी आंसर पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि भैया मुझे पता है रिमेन ये क्या है, ये 37 क्या है, ये 37 क्या है भैया, मुझे पता है रिमेनिंग सम प्लस एलिमेंट। तो अगर इन दोनों को मैं ऐड करूंगा तो जाहिर सी बात है मैक्सिमम एलिमेंट हमेशा बड़ा ही आएगा। रिमेनिंग सम ये क्या है, मैक्सिमम एलिमेंट कैसे निकला है, रिमेनिंग सम प्लस एलिमेंट, हाँ जी, तो वो कंडीशन मैंने लिख दी। अगर ये कंडीशन फॉल्स होती तो भैया रिटर्न जीरो। इसका मतलब क्या है कि रिमेनिंग सम क्या आ रहा है, बड़ा नंबर आ रहा है, क्या पॉसिबल हो सकता है मैक्सिमम एलिमेंट से बड़ा आ जाए? मैं क्या कह रहा हूं, इसको और इसको ऐड करके मेरा मैक्सिमम एलिमेंट निकल रहा है, हाँ जी, और वो कह रहा है कि भैया जो रिमेनिंग सम है आपका वो बड़ा आ रहा है मैक्सिमम एलिमेंट से, क्या ये पॉसिबल है? नहीं है ना पॉसिबल, इसलिए मैंने वो लिखा है ये स्टेप रिटर्न जीरो कर दो कि आंसर ही पॉसिबल नहीं है। तो ये आपके मैंने बेस केसेस लिख दिए, I hope clear होगा। हाँ जी, अब यहां पे मैं किस Data Structure का यूज कर रहा हूं, ये ये स्टेप मैं आपको समझा चुका हूं। अब हम Code में चलेंगे तो वहां पे हम और अच्छे तरीके से इसको अच्छे से ब्रेक डाउन करेंगे, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ जी, रिमेनिंग सम हमें समझ आ चुका है। अब यहाँ पे मैं किस Data Structure का यूज कर रहा हूं, मैं हर स्टेप पे क्या कर रहा हूं, मुझे 10, 25, 137 में से कौन सा एलिमेंट चाहिए, मैक्सिमम एलिमेंट चाहिए होता है, है ना। तो मैं यहाँ पे क्या यूज कर सकता हूं, Max Heap यूज कर सकता हूं, हाँ जी। तो यहाँ पे मैं Max Heap Data Structure का यूज करने वाला हूं कि 10, 25, 137 में से जो मैक्सिमम है उसको बाहर निकालो, फिर मेरे पास 10, 25, 1 1 में से जो मैक्सिमम है उसको बाहर निकालो, फिर 10, 13, 1 1 में से जो मैक्सिमम है उसको बाहर निकालो, वरना एक एक करके चेक करना पड़ेगा। इसलिए मैं यहाँ पे किसका प्रयोग करने वाला हूं, Max Heap का प्रयोग करने वाला हूं मेरे दोस्त। I hope आपको ये स्टेप क्लियर हो चुके होंगे। तो चलो बढ़ते हैं Code पार्ट पे।
चलो अब हम अपनी सेकंड प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो इस सेकंड प्रॉब्लम में हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए सबसे पहले एक Max Heap. मुझे वेक्टर टारगेट दे रखा है इस 935 इस तरीके से दे रखा होगा। क्या ये इस 1 1 से क्रिएट हो सकता है? हो सकता है तो रिटर्न 1 करना है, नहीं तो रिटर्न 0 करना है। क्लियर? तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ता है कि सबसे बड़े वाले एलिमेंट को बाहर निकालना होता है, इसलिए मैं यहाँ पे क्या लेने वाला हूं, एक Max Heap लेने वाला हूं। तो priority queue इंटीजर पी, इस तरीके से मैंने Max Heap क्रिएट कर लिया। अब इसके साथ ही मैं ले लूंगा एक इंटीजर सम इक्वल टू 0। अभी क्यों लिया, अभी कुछ देर में आपको समझ आ जाएगा। अब मुझे क्या करना है, 935 सबको किसके अंदर डालो, priority queue के अंदर डालो, क्योंकि मैक्सिमम एलिमेंट को मुझे बाहर निकालना होता है। I less than target dot size I plus plus. तो यहां पे सिंपली क्या करना है, पी डॉट पुश, टारगेट आई और उसी को मैं ऐड कर दूंगा सम के अंदर, सम प्लस इक्वल टू जो भी मेरा टारगेट आई में वैल्यू है, ताकि मैं सम निकाल पाऊं कि 9 3 12 5 17। ठीक, अब जब ये वाला स्टेप मैंने कंप्लीट कर लिया, अब हम आते हैं अंदर। तो अंदर जाने से पहले मैं दो तीन चीजें लिख देता हूं। एक इंटीजर मैक्सिमम एलिमेंट जिसकी मुझे रिक्वायरमेंट पड़ेगी, एक चाहिए होगा मुझे रिमेनिंग सम, और एक चाहिए होगा मुझे एलिमेंट। इन सब की मुझे जरूरत पड़ेगी। अब यहां पे मुझे एक कंडीशन लिखनी पड़ेगी। अब यहां पे वाइल लूप लगेगा। अब वाइल लूप की कंडीशन क्या होगी उसको समझने की कोशिश करते हैं। वाइल, देखो वाइल लूप मेरा कब तक चलेगा, जब तक मैं ये सारे के सारे वन वन ना हो जाए, है ना, कि ये जो रखा है टारगेट, ये भी वन, ये भी वन, ये भी वन, ठीक है। तो एक हिसाब से मैं बोल सकता हूं कि जो priority queue के अंदर की जो वैल्यू है, ठीक है, जो उसमें टॉप एलिमेंट रखा है, जैसे ही वो वन हो जाता है, ठीक है, तो मैं रुक जाऊंगा। तो मैं ये लिख देता हूं while priority queue top not equal to one, तब तक मैं काम करता जाऊंगा। क्लियर? हाँ जी। मुझे स्टॉप कब होना है कि जब priority queue के अंदर सारे एलिमेंट क्या होंगे, वन वन वन, है ना, क्योंकि 935 को मुझे किस में कन्वर्ट करना है, वन वन वन। जब मैं इसमें से टॉप एलिमेंट ढूंढने की कोशिश करूंगा, अगर वो वन निकलता है तो मुझे पता है मुझे रुक जाना है और उस टाइम पे मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा, तो रिटर्न वन कर दूंगा मैं बाहर से। इसलिए मैंने ये स्टेप लिखा है। क्लियर? हाँ जी। मुझे लूप कब तक चलाना है, आप खुद सोचो ना इस वाले स्टेप को, मुझे लूप कब तक चलाना है। जैसे अगर मुझे priority queue के टॉप से वन मिल जाता है, ये priority queue का टॉप क्या है, मैक्सिमम एलिमेंट, जैसे मुझे वन मिल जाता है तो मतलब बाकी एलिमेंट भी वन वन ही होंगे। हाँ जी, तो जैसे ही वो वन मुझे मिल जाता है तो मुझे पता है मुझे रुक जाना है और रिटर्न वन कर देना है कि मुझे मेरा आंसर मिल चुका है। अगर टॉप एलिमेंट मुझे कुछ और मिलता है तब तक मुझे उन सबको वही काम मुझे बार बार करते जाना है जब तक वो वन नहीं बन जाते, जब तक ये नाइन थ्री फाइव वाले वन नहीं बन जाते। तो चलो अंदर आते हैं। अब अंदर आऊंगा तो सबसे पहले क्या काम करना है वो देखते हैं। सबसे पहले मैक्स एलिमेंट, ये क्या होगा मेरा, जो मेरे priority queue का टॉप होगा, ये मैंने निकाल दिया, ओके बहुत सही। उसके बाद उसको पॉप कर दो। अब इसके बाद मेरे पास है रिमेनिंग सम। रिमेनिंग सम को हम कैसे निकालते हैं, तो रिमेनिंग सम अभी हमने देखा था कि रिमेनिंग सम कैसे निकलेगा हमारा, कि भैया मुझे क्या करना है, सम माइनस जो मेरा मैक्सिमम एलिमेंट होगा। हमने ऑलरेडी सम निकाल रखा था इस तरीके से, क्लियर? हाँ जी। तो सम को मुझे इनिशियलाइज करना था ना, तो सम मैं यहाँ पे ऑलरेडी इनिशियलाइज कर चुका था। तो रिमेनिंग सम क्या होगा, सम माइनस मैक्सिमम एलिमेंट। चलिए ये स्टेप हमने बहुत सही करा। अब हम यहाँ पे एज केसेस लिख लेते हैं। एज केस क्या होगा जहां पे फेल होगा, मुझे पता अगर मेरा रिमेनिंग सम लेस देन और इक्वल टू जीरो आ जाए या फिर remaining sum greater than equal to max element आ जाए, तो मुझे पता है कि मेरा आंसर पॉसिबल नहीं है। फिर ये होगा मेरे वो एज केसेस जब आंसर पॉसिबल नहीं होंगे। क्लियर? हाँ जी, क्योंकि मुझे पता है ये जो मैक्स एलिमेंट है, अगर मैं यहाँ पे लिख भी, लिख भी दूं उसको अलग से, मुझे पता है जो मेरा मैक्स एलिमेंट होता है ये किसका सम होता है, रिमेनिंग सम प्लस जो मेरा एलिमेंट आता है।
क्लियर? हाँ जी, इसलिए मैंने ये लिखा ये स्टेप। क्लियर? इसलिए रिमेनिंग सम कभी भी मैक्सिमम एलिमेंट से बड़ा नहीं हो सकता, और अगर रिमेनिंग सम आकार नेगेटिव आ रहा है तो वो भी मेरा पॉसिबल नहीं है, लेस देन इक्वल टू जो रहा है वो पॉसिबल नहीं है। क्लियर? हाँ जी, रिमेनिंग सम क्या है, जब उसने कहा है कि भैया लोएस्ट वैल्यू आपकी वन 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 तक जा सकती है, लोएस्ट वैल्यू आपका कहां तक जा सकती है, वन वन वन, तो आपका remaining sum less than equal to zero कभी जा ही नहीं सकता। क्लियर? हाँ जी, इसलिए मैंने ये स्टेप लिखा है। आई होप आपको क्लियर होगा। हाँ जी, अब जब हमने ये वाला स्टेप लिख दिया उसके बाद एलिमेंट को अपडेट कर लेते हैं। एलिमेंट क्या होगा हमारा, मुझे पता है कि भैया मुझे क्या करना है, maximum element minus remaining sum. इस तरीके से मैंने अपने एलिमेंट को बाहर निकाला। अब इसी को मुझे किसके अंदर डालना पड़ता है, अपनी priority queue के अंदर पुश करना पड़ता है इस तरीके से। और इससे पहले एक स्टेप आएगा, वो होगा मैं अपने सम को अपडेट कर दूं। तो मेरा सम जो अब निकलेगा वो निकलेगा मेरा रिमेनिंग सम प्लस एलिमेंट, इस तरीके से। आई होप आपको ये क्लियर होगा। हाँ जी, बिल्कुल स्मॉल स्टेप है, कोई रॉकेट साइंस यहाँ पे यूज नहीं करी है। ये वाला क्लियर है, ये ये क्यों लिखा, अगर नहीं है तो मैं आपको दिखा देता हूं एक बार कॉपी में करके। एग्जाम्पल से देख लेते हैं, नाइन, थ्री और फाइव, ये इस तरीके से मेरे पास है। इसको मैं priority queue के अंदर इस तरीके से डाल देता हूं, नाइन, थ्री और फाइव। क्लियर? हाँ जी। अब मैंने यहां पे क्या किया, मुझे पता है मेरा सम कितना है, नौ तीन बारह पांच सत्रह इनिशियली। तो यहां से मैंने अपना मैक्सिमम एलिमेंट मेरा क्या होगा, यहां पे मैक्सिमम एलिमेंट होगा मेरा नाइन, हाँ जी, और रिमेनिंग सम कितना होगा, रिमेनिंग सम मुझे पता है सेवनटीन में से नाइन गया, कितना आएगा, एट। तो भैया मैंने क्या किया, यहां से इस नाइन को हटा दिया है, हाँ जी, क्योंकि मुझे पता अब मुझे इसके अगले स्टेप पे जाना है, नाइन थ्री फाइव के नेक्स्ट स्टेप पे जाना है, है ना, हाँ जी, क्योंकि इसको मुझे कन्वर्ट करके वन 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 बनाना है। क्लियर? हाँ जी, वो कब पॉसिबल होगा कि भैया मुझे पता है ये कुछ ऐसा दिखेगा, फिर अगला स्टेप इसका कुछ ऐसा दिखेगा, और लास्ट स्टेप इसका ये दिख जाएगा, ये ऐसे करके कन्वर्ट होंगे। ठीक, अब मुझे इस स्टेप से इस स्टेप पे जाना है, तो नाइन थ्री फाइव अंदर था, नाइन को मैं बाहर निकाल चुका हूं। अब अंदर एक एलिमेंट डालना है, वो एलिमेंट कैसे निकलेगा, उसी को मैंने निकाला है इस तरीके से कि भैया जो एलिमेंट है वो क्या हो जाएगा मेरा, कि maximum element minus remaining sum, जो हो गया मेरा वन। तो अब मैंने इसके अंदर पी डॉट पुश क्या डलवाया, एलिमेंट को इसके अंदर डलवा दिया है, तो वन थ्री फाइव इसके अंदर जा चुके हैं। और मुझे अब जो इसका सम है इसको भी अपडेट करना है कि पांच तीन आठ एक नौ, इस सम को अपडेट करना है, तो ये कितना हो जाएगा मेरा, इसलिए मैंने वो लिखा है कि सम इक्वल टू जो मेरा रिमेनिंग सम है प्लस एलिमेंट।
क्योंकि रिमेनिंग सम क्या होगा, पांच तीन आठ मुझे दे रखा था, हाँ जी, प्लस जो एलिमेंट अंदर डाला है, तो इस तरीके से सम मैंने निकाल दिया। क्लियर? हाँ जी। अब मैं इस स्टेप पे हूं, अब मुझे इस स्टेप से इस वाले स्टेप पे जाना है। तो सबसे पहले मैक्सिमम एलिमेंट को मैंने बाहर निकाला, तो यहाँ पे जो मैक्सिमम एलिमेंट होगा वो क्या होगा आपका, वो मेरा फाइव था। हाँ जी, सम क्या था, सम मैंने निकाल रखा था पिछले प्रीवियस स्टेप में, हाँ जी, जो कितना आ रहा था, नाइन आ रहा था। अब फिर से सेम कहानी यहाँ पे भी दोहराई जाएगी। क्या होगा कि सबसे पहले आप रिमेनिंग सम निकालो, तो रिमेनिंग सम कितना होगा मेरा, फोर होगा, नाइन माइनस फाइव फोर। हाँ जी, फिर अगले स्टेप में मुझे क्या देखना पड़ेगा, अब मुझे एलिमेंट को निकालना पड़ेगा कि कौन सा एलिमेंट अंदर जाने वाला है। तो वो कैसे निकालूंगा मैं, मैक्सिमम एलिमेंट माइनस रिमेनिंग, तो फाइव में से फोर गया वन, तो यही अंदर जाने वाला है। क्लियर? हाँ जी। अब मुझे यहाँ पे सम को भी अपडेट करना है, तो सम कैसे अपडेट होगा कि भैया मुझे रिमेनिंग सम प्लस एलिमेंट, क्योंकि इन्हीं का तो सम होगा तीन चार पांच, हाँ जी, तो रिमेनिंग सम चार था प्लस जो एलिमेंट अंदर डाला है। इस तरीके से मैं सारे एक एक स्टेप करके इनको सॉल्व करता गया। तो अब मेरे पास वन थ्री वन आ रखा है। अब वन थ्री वन को भी मैंने सेम तरीके से फिर से सॉल्व करूंगा कि भैया मेरे पास मैक्सिमम है क्या, पांच, सॉरी मैक्सिमम है मेरे पास थ्री, हाँ जी, सम है मेरे पास पांच। अब फिर से सेम प्रोसेस यहाँ पे फॉलो होगी, तो रिमेनिंग सम कितना हो जाएगा, पांच में से तीन गया दो, हाँ जी, तो मैं इस टॉप वाले को बाहर निकाल चुका हूं, हाँ जी। अब जब ये बाहर निकल चुका है तो भैया एलिमेंट अंदर कौन जाएगा, मुझे पता है, मुझे पता है कि जो अंदर जाएगा मैक्सिमम एलिमेंट माइनस रिमेनिंग, तो वो कितना आएगा, मैक्सिमम एलिमेंट मेरा है थ्री, रिमेनिंग है टू, तो थ्री में से दो गया एक, तो एक को ही मैंने अंदर डाल दिया। क्लियर? हाँ जी। अब फिर से सेम कि अब मेरा सम अपडेट हो गया, कितना बन जाएगा, थ्री बन जाएगा। कैसे निकला, रिमेनिंग प्लस एलिमेंट, इस तरीके से। अब फिर से मैं अब यहां से टॉप एलिमेंट को बाहर निकालूंगा। टॉप एलिमेंट को बाहर निकालने से पहले मैं क्या देखूंगा कि भैया जैसे टॉप एलिमेंट को बाहर निकालने की कोशिश कर रहा हूं, टॉप एलिमेंट क्या है, वन है। तो जैसे अगर टॉप एलिमेंट वन है, क्योंकि Max Heap है नहीं, हाँ जी, तो मतलब बाकी सब भी वन वन है, तो मैं यहां पे रुक जाऊंगा और मुझे मेरा आंसर मिल चुका है। इस तरीके से मैंने प्रोसेस को दिखाया। I hope अब आपको ये सारे स्टेप समझ आ गए होंगे। क्लियर है? हाँ जी। और ये जो बीच के स्टेप है ये मेरे क्या है, एज केसेस, जब आपका आंसर पॉसिबल नहीं होगा। तो इसको रन करते हैं। ओके, यहाँ पे कुछ गलतियां, अच्छा ये एलिम लिख दिया मैंने, एलिमेंट था। ओके, रन करते हैं और इसको सबमिट करते हैं।
ओह भैया कोड गलत लिखा दिया क्या? कोड गलत नहीं है मेरे दोस्त, ये कौन क्या लिखा है इसने, टाइम लिमिट एक्सीडेड। जी हाँ, कोड तो आपने अच्छा लिखा है, पर भैया ये TLE दे रहा है, और क्यों दे रहा है उसको अब हम समझेंगे अपने Code पार्ट में। थोड़े से चेंजेस हमारे Code में होंगे, Code में इतनी बड़ी कोई दिक्कत नहीं है, माइनर चेंजेस होंगे और हमारा Code आराम से चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलो वीडियो की ओर वापस बढ़ते हैं, समझते हैं कि ये TLE हमारे पास क्यों आया।
अब हमने देखा यार हमारे Code में आ रहा है टाइम लिमिट एक्सीडेड, TLE आ रहा है। Code हमारा ये था, हाँ जी, और TLE आ रहा है, क्यों आ रहा है उसको समझने की कोशिश करते हैं। पहले Code में कोई गलती नहीं है, पर यह है कि भैया ये टाइम ज्यादा ले रहा है, जिस टाइम फ्रेम में इसको कंप्लीट हो जाना चाहिए था उससे ज्यादा ये समय ले रहा है। तो कैसे मैं इसको ऑप्टिमाइज कर सकता हूं उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो यहां पे क्या हो रहा है, मान लो अगर आपको वन कॉमा ट्वेंटी इसको आपको अचीव करना है, ठीक, हाँ जी, तो मैं क्या कर रहा हूं, मुझे वन कॉमा ट्वेंटी से वन वन जाना है एक तरीके से, हाँ जी, तो ये कैसे स्टेप में फॉलो होगा, पहले वन कॉमा नाइनटीन बना होगा, फिर वन कॉमा नाइनटीन से वन कॉमा एटीन, फिर वन कॉमा सेवनटीन, फिर वन कॉमा सिक्सटीन, ऐसे तो बना होगा, हाँ जी। ये कैसे निकला इस स्टेप से, मैं इस स्टेप में कैसा आया खुद सोचिए कैसा आया हूंगा मैं, twenty minus one nineteen, nineteen minus one eighteen, clear. ये जो एलिमेंट है ये क्या होगा, maximum element minus remaining sum, तो इस तरीके से तो ये एक एक स्टेप को फॉलो कर रहा है। और सोचो अगर इतना बड़ा एग्जांपल वन कॉमा वन करोड़ का होगा तो ये कितने ज्यादा टाइम ले रहा है। क्या मैं इस स्टेप से इस स्टेप में डायरेक्ट नहीं पहुंच सकता, उसको सोचना है। क्लियर है? हाँ जी, क्योंकि एक एक स्टेप ले रहा है। मैं यहां पे देख पा रहा हूं सिर्फ चेंज वैल्यू इसमें चेंज हो रही है, इसमें चेंज हो रही है, और इसलिए ये सारे स्टेप ले रहा है सिर्फ, और इसमें कोई चेंज नहीं हो रहा है, इसमें चेंज हो रहा है। वैसे वन कॉमा वन करोड़ होगा तो वन करोड़ से पहले वो क्या होगा, निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे, फिर वो एक एक घट के घट के जाएगा, तो टाइम क्या हो जा रहा है उससे इंक्रीज हो रहा है। क्या मैं ऐसा नहीं हो सकता कि वन कॉमा ट्वेंटी से मैं सीधा इस वाले स्टेप पे पहुंच जाऊं, क्योंकि मुझे पता सिर्फ यही चेंज हो रहा है, तो क्या मेरे पास कोई तरीका है वन यहां से सीधा यहां पे पहुंचने का, क्योंकि मुझे पता वन में कोई चेंज नहीं हो रहा, सिर्फ twenty nineteen eighteen seventeen sixteen ये स्टेप बार बार रिपीट होते जा रहे हैं। कैसे हो सकते हैं अभी हम उसको देखते हैं। देखो इस एग्जाम्पल को देखते हैं, इस प्यारे से एग्जाम्पल को। मैं अगर यहां पे देखूं टेन वन वन वन, ठीक है, हाँ जी, इसके बाद one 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 यहां तक तो सेम ही रहा है ना, चेंज सिर्फ क्या हो रहा है टेन सेवन फोर वन, ये एक स्टेप यहां पे, फिर यहां पे, फिर यहां पे। क्या कोई ऐसा तरीका नहीं है कि मैं टेन से सीधा ये बीच के स्टेप ना लेते हुए सीधा यहां पे पहुंच जाऊं? क्या कोई तरीका है मेरे पास? देखो यहां से इस स्टेप पे पहुंचने के लिए क्या करना पड़ा, एक स्टेप था, ठीक है, हाँ जी, फिर यहां से एक स्टेप लग रहा था, क्यों? क्योंकि मुझे पता है यहां पे सिर्फ ये वाली वैल्यू चेंज हो रही थी, ठीक है, लेकिन इस वाले स्टेप में ये वाली वैल्यू चेंज हो रही है, लेकिन यहां पे देखो तो यहां पे यही वाली वैल्यू बार बार चेंज हो रही है, बाकी कोई वैल्यू चेंज नहीं हो रही है। तो इन वाले केसेस को मैं कैसे हैंडल करूंगा जहां पे सिर्फ एक ही इंडेक्स का चेंज हो रहा है, एक ही इंडेक्स का चेंज हो रहा है, उस चेंज को मैं एकदम से कर दूं।
क्लियर? हाँ जी, तो वो कैसे अचीवेबल है? तो यहां पे क्या हुआ होगा, अगर मैं आपसे ध्यान देने की बात करूं, यहां पे क्या हुआ होगा, मैंने इस सेवन को कैसे निकाला होगा, ये सेवन कैसे निकला होगा, ये एलिमेंट रहा होगा, हाँ जी, और इससे मैंने क्या किया होगा, जो मेरा टेन है मैक्सिमम वाला, हाँ जी, minus remaining sum, remaining sum कितना है मेरा, थ्री है, तो मैंने उससे क्या निकाल दिया, रिमेनिंग सम कितना है मेरा, थ्री है, ये मैंने निकाल दिया। तो एलिमेंट अब क्या हो गया मेरा, सेवन बन गया, तो सेवन हो गया। फिर यहां पे भी सेम कहानी कि सेवन में से रिमेनिंग सम हटा दो, फिर सेवन माइनस थ्री फोर आया, फिर एलिमेंट यहां पे आया, फिर वहां से भी सेम कहानी, फोर माइनस थ्री वन, फिर जाके मैं एलिमेंट को वन पे पहुंच पाया। देख रहे हो रिमेनिंग सम सेम रहा, हाँ जी, लेकिन वो चेंज होता रहा, दस सात चार एक। क्या मैं यहां से इस स्टेप पे डायरेक्ट पहुंच सकता हूं? और पहुंचेंगे तो कैसे पहुंच सकते हैं, कैसे मैं इस एलिमेंट की वैल्यू डायरेक्ट ये निकाल सकता हूं, क्या कोई तरीका है? तो अगर मैं आपसे ध्यान देने की बात करूं, यहां पे क्या हो रहा है, पहले टेन में से थ्री माइनस करा, फिर थ्री माइनस करा, फिर थ्री माइनस करा, बार बार थ्री माइनस करते जा रहे हैं। तो एक तरीके से क्या मैं इसको बोल सकता हूं कि element equal to maximum element mod remaining sum, क्या मैं इसको बोल सकता हूं? भैया बोल सकते हो, पर आया कैसे, ये आया कैसे? देखो अगर मैं आपको डिवाइड करने का तरीका बताऊं, अगर आपके पास ट्वेंटी है, ठीक है, मैं बोल रहा हूं इससे बार बार फाइव माइनस करते जाओ, तो ट्वेंटी माइनस फाइव कितना होता है, फिफ्टीन, फिर फाइव माइनस करो कितना होता है भैया, टेन, फिर फाइव माइनस करो कितना आता है, फाइव, फिर फाइव माइनस करो कितना आता है, जीरो। तो अगर मैं इस स्टेप से इस स्टेप पर डायरेक्ट आना चाहता हूं तो ट्वेंटी मॉड फाइव नहीं कर सकता मैं, ये वही तो बताता मुझे कि क्या आंसर आएगा। ये स्टेप मैं कब तक फॉलो करता जाता हूं, अगर आप यहां पे ध्यान दो, ये स्टेप मैं कब तक फॉलो करते रहूं, जब तक ये एलिमेंट की वैल्यू, ठीक है, ये थ्री से छोटा ना बन जाए, तब तक ये वैल्यू फॉलो होते जा रही है। देखो टेन से सेवन, सेवन से फोर, फोर से इस तरीके से, ये तभी तक तो फॉलो हो रही है। अगर आप देखोगे जैसे ये छोटा हो गया मैं रुक गया, जैसे ही इसकी वैल्यू, किसकी वैल्यू, इस एलिमेंट की वैल्यू रिमेनिंग सम से कम हो गई तो मैं रुक गया। यही तो हो रहा था बार बार, हाँ जी। तो वो डायरेक्ट जंप कैसे ले सकता हूं, वो डायरेक्ट जंप कैसे ले सकता हूं, अगर आप एनालाइज करोगे तो डायरेक्ट जंप क्या होगा, अगर मैं इसको ये कर दूं डिवाइड, अगर आप ऐसा भी सोचते हैं इसको twenty one minus five, twenty one minus sixteen minus five, eleven minus five, फिर सिक्स माइनस फाइव, फिर मेरा लास्ट में वन आ जाता है। तो मैं यहां से इस स्टेप में डायरेक्ट कैसे पहुंच सकता हूं, ट्वेंटी वन से मैं वन पे कैसे पहुंच सकता हूं, सिंपल सा मॉड फाइव करना आपको।
वही तो होता है। हाँ जी, बार बार एक ही वैल्यू तो माइनस कर रहा हूं। हाँ जी, तो जो मॉडल्स करके आंसर आएगा वो हो जाएगा। और ये स्टेप मुझे कब तक करना है, जब तक ये वैल्यू, ये वाली वैल्यू इससे छोटी ना हो जाए, तभी तो होता है। हाँ जी, तो वही स्टेप मैं यहाँ पे फॉलो कर रहा हूं, कोई रॉकेट साइंस यूज करी नहीं, तो मुझे सिर्फ इस स्टेप को इंक्लूड करना है, मेरी प्रॉब्लम सॉल्व। ठीक, हाँ जी, तो मुझे यहां पे क्या करना है, इस एलिमेंट की जगह में क्या लिख देना है, यहां पे maximum element mod remaining sum. बस आपने ये लिख दिया, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अब मुझे बार बार ये एक ही स्टेप, देखो ये स्टेप बार बार फॉलो हो रहे थे, बार बार फॉलो होते जा रहे थे। क्लियर? हाँ जी, तो वो बार बार फॉलो ना हो इसलिए मैंने वो लिखा, ये आपने इस तरीके से लिख दिया। इजी स्टेप था, हाँ जी, ये इजी स्टेप था, हाँ जी। अब क्या इससे मेरी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी? मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या इस मेथड से मेरी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी? मैंने कहा इसके अंदर भी एक एच केस अभी भी बचा हुआ है। जी हाँ, वो एच केस क्या है उसको समझाने की मैं आपको कोशिश करता हूं। देखो, ऐसा हो सकता है कि ये जो एलिमेंट है अगर इसकी वैल्यू जीरो हो गई, क्योंकि जब आप मॉडुलस निकालते हो तो जीरो भी हो सकती है। हाँ जी, इस जो, जो इसका आंसर निकलेगा कहां से कहां तक निकलेगा, जीरो से लेके रिमेनिंग सम माइनस वन तक ही निकलेगा, जो भी एलिमेंट की वैल्यू निकलेगी। लेकिन अगर जीरो निकल गई तो वहां पे गड़बड़ हो जाएगी। वो क्या गड़बड़ होगी, उस, उस केस को कैसे हैंडल करेंगे उसको हम समझ लेते हैं। ठीक, हाँ जी, देखो मेरे पास एग्जाम्पल दे रखे वन कॉमा ट्वेंटी वाले। क्लियर? हाँ जी, मुझे वन कॉमा ट्वेंटी को कहां तक लेके जाना है, वन कॉमा वन तक। क्लियर? हाँ जी, एक स्टेप में ये करके स्टेप को लिखता जाऊं। अब देखो यहां पे क्या हो रहा होगा, मैंने एलिमेंट को कैसे अपडेट किया होगा, एलिमेंट इक्वल टू क्या हुआ होगा कि भैया जो मैक्सिमम एलिमेंट है मॉड्यूलस क्या करा होगा, रिमेनिंग सम, रिमेनिंग सम क्या है, वन है, एलिमेंट की वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई। ट्वेंटी मॉड्यूलस वन क्या करोगे तो क्या आएगा, जीरो तो आएगा। हाँ जी, जब जीरो आ गया तो आप आंसर तो ऐसे लिख तो नहीं सकते कि भैया मेरा आंसर ये है वन कॉमा जीरो, ये तो आंसर है नहीं। हाँ नहीं, आपको पता है यहाँ पे आंसर पॉसिबल होगा, लेकिन आपका आंसर क्या आ रहा है, एलिमेंट की वैल्यू जीरो आ रही है, जीरो तो हो नहीं सकती। हाँ जी, क्योंकि वन कॉमा वन तक ही चाहिए उसे। हाँ जी, लेकिन आपको पता है कि one comma twenty one comma one में कन्वर्ट हो सकता है। अब उसका एक ही केस है, उसका केस ये है कि भैया आपका यहां पे जो रिमेनिंग सम होना चाहिए वो वन होना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करती है तो आप आंसर यस बोलोगे। ठीक, अगर रिमेनिंग सम की वैल्यू वन के इक्वल नहीं होती है तो आपका आंसर पॉसिबल ही नहीं होगा। मैंने क्या कहा, एलिमेंट जीरो हो गया, हाँ जी, एलिमेंट क्या हो गया, जीरो हो गया। अब अगर एलिमेंट जीरो हो गया तो वन कॉमा जीरो तो लिख, लिख नहीं सकता ना मैं। हाँ जी, मुझे पता है इसका आंसर पॉसिबल है। हाँ जी, तो वो उसी केस में पॉसिबल होगा जब आपका रिमेनिंग सम क्या होगा, वन होगा। अगर रिमेनिंग सम वन नहीं है तो भैया आपका आंसर पॉसिबल नहीं है। उसके पीछे का रीजन बता दो, अभी बता देता हूं इस क्वेश्चन के हिसाब से। मैं अगर इसकी बात करूं, ठीक है, वन टू सिक्स को मुझे क्या बनाना है, वन वन वन।
क्लियर? हाँ जी, मुझे यहां पे क्या करना पड़ेगा, एलिमेंट को निकालना पड़ेगा। हाँ जी, एलिमेंट क्या होगा, एलिमेंट क्या होगा, maximum element modulus remaining sum two one two three. इसका आंसर क्या आ रहा है मॉडुलस करके जीरो, ठीक। हाँ जी, एलिमेंट की वैल्यू जीरो हो गई। हाँ जी, अब यहां पे मुझे चेक करना पड़ेगा, देखो यहां पे भी एलिमेंट की वैल्यू जीरो थी, यहां पे भी एलिमेंट की वैल्यू जीरो थी, लेकिन इससे मैं ये नहीं बोल सकता कि इसका आंसर निकल ही जाएगा। क्यों? क्योंकि यहां पे जो रिमेनिंग सम है वो उसका जो वैल्यू है वो वन के इक्वल नहीं है। वो कितना है रिमेनिंग सम, वो आ रहा है आपका थ्री। तो इस केस में ये पॉसिबल नहीं है। ऐसा क्यों भैया? देखो ऐसा इसलिए, अगर मैं आपको ध्यान देने की अगर बात करूं, देखो यहां पे अगर आप इसको ध्यानपूर्वक देखोगे तो वन टू सिक्स रहा होगा, हाँ जी, तो अगर आप इसे सब्ट्रैक्ट भी करोगे तो वन टू थ्री बनेगा, हाँ जी, और वन टू थ्री को अगर आप एक और स्टेप लेके जाओगे तो ये वन टू जीरो बन जाएगा। इस स्टेप को आप रोक ही नहीं सकते, इसलिए इसका आंसर पॉसिबल नहीं है, इसका आंसर पॉसिबल नहीं है। लेकिन उस केस, इस केस में क्या हो रहा था, इस केस में क्या हो रहा था, इस केस में मैं एक स्टेप पहले रोक सकता हूं कि मुझे पता है कि वन कॉमा ट्वेंटी है, वन कॉमा नाइनटीन है, वन कॉमा एटीन है, वन कॉमा सेवनटीन है, वन कॉमा सिक्सटीन है, ऐसे ऐसे करते मैं इसको वन कॉमा वन पे रोक सकता हूं क्योंकि मुझे सिर्फ वन को ही सब्ट्रैक्ट करना है। लेकिन यहां पे वो चीज थी नहीं, यहां पे जो रिमेनिंग सम था वन टू थ्री, जो ये क्या आ रहा था थ्री आ रहा था, अगर इस थ्री में से मैं थ्री को घटा दूं तो सीधा जीरो आ रहा है, अगर नहीं घटाता हूं तो मैं कभी वन कॉमा वन पे पहुंच ही नहीं पाऊंगा, यहां से आंसर पॉसिबल ही नहीं है, इसलिए मैंने ये स्टेप लिखा है। क्लियर है ये चीज? हाँ जी, मैंने क्या कहा वन टू थ्री है आपके पास, हाँ जी, वन टू थ्री को क्या किसमें कन्वर्ट करना है, इस वन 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 में कन्वर्ट करना है। हाँ जी भैया, इस स्टेप से इस स्टेप में कैसे पहुंच सकते हो आप, तो सोचिए, यही करना पड़ेगा कि भैया इन दोनों का सम करना पड़ेगा, हाँ जी, और इसको इससे माइनस करना पड़ेगा, तो मैं सीधा यहां पे क्या हो जा रहा हूं, जीरो हो जा रहा हूं, इसलिए आंसर पॉसिबल नहीं है। सेम कहानी इसके लिए भी, वन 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 फोर है आपके पास, ठीक है, हाँ जी, ये आपका ऐसा चलेगा वन वन टू, हाँ जी, अब फिर उसके बाद ये सीधा वन वन जीरो बन जाएगा, आंसर ही नहीं निकाल सकते आप इस स्टेप। और ये क्यों पॉसिबल हुआ कि भैया एलिमेंट की वैल्यू जो निकाल रहे थे आप, वो क्या हो रहा था कि भैया मैं क्या कर रहा था, मैक्सिमम एलिमेंट मॉड टू जो आ रहा था मेरा जीरो, जब भी एलिमेंट की वैल्यू जीरो आएगी और अगर आपका remaining sum not equal to one है तो भैया answer not possible, answer not possible नहीं हो सकता पॉसिबल। वन वन टू रिमेनिंग सम टू आ रहा है तो इस केस में आंसर पॉसिबल नहीं हो सकता। ये इसके पीछे का रीजन है, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूं, हर स्टेप में मुझे दो दो घटाने पड़ेंगे, तो दो घटाऊंगा तो दो आएगा, फिर दो घटाऊंगा तो सीधा जीरो बन जाएगा, वो वन पे रुकेगा ही नहीं। लेकिन इस वाले केस में इसको वन पे रोक सकता हूं, भले आपको यहाँ पे जीरो दिख रहा होगा, ठीक है, एलिमेंट की वैल्यू यहाँ पे जीरो दिख रही है, लेकिन मैं इसको इसके एक स्टेप पहले में रोक सकता हूं क्योंकि रिमेनिंग सम क्या है, वन है, तो मैं क्या रिमेनिंग सम, सम अगर वन है तो मैं इसको एक स्टेप पहले कैसा दिख रहा होगा, वन कॉमा वन दिख रहा होगा। लेकिन अगर इसकी बात करूं, इसकी वन वन जीरो, तो अगर ये अपना एक स्टेप पहले कैसे दिखेगा, वन वन टू, तो ये बीच का वन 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 तो गायब ही है भैया, बीच वाला वन वन तो आ ही नहीं सकता ना कभी। अगर मैं यहां से इस स्टेप को ऐसा लिख दूं वन वन जीरो, है ना, इसको अगर एक स्टेप आगे लेके जाऊं तो मेरा सिर्फ वन वन टू निकलेगा, वन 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 निकलेगा ही नहीं। क्यों नहीं निकलेगा? क्योंकि जो रिमेनिंग सम है वो क्या है, वन से बड़ा है, इसलिए ये आपके समझ में I think आ गया होगा अच्छे से। सेम कहानी यहां पे भी फॉलो हुई कि मैंने वन टू सिक्स, ठीक है, one two six one two zero तो बन गया ये, ठीक। अगर मैं इसको एक स्टेप आगे लेके जाता तो ये वन टू थ्री बन जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका रिमेनिंग सम कितना है, थ्री है। क्लियर? हाँ, तो ये वन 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 पे कभी रुक ही नहीं सकता, ये इसके पीछे का रीजन था। तो यहां पे मुझे एक सिंपल सी कंडीशन ऐड करनी है कि अगर आपका एलिमेंट जीरो होता है तो आप यहीं पे आंसर दे सकते हैं, if remaining sum not equal to one तो रिटर्न जीरो, आंसर पॉसिबल नहीं है, नहीं तो रिटर्न वन। बस इस वाले स्टेप पे, ये इस एलिमेंट वाले स्टेप की जगह में आप ये पूरा लिख दोगे। अब बाकी उसके बाद नॉर्मल प्रोसेस चलता जाएगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है मेथड? हाँ जी, मैंने पूरी कोशिश करी कि आपके दिमाग में ये स्टेप बैठ जाए, ठीक। हाँ जी, तो एक काम करते हैं, चलो चलते हैं Code पार्ट में और TLE को हटाने की कोशिश करते हैं।
चलो अपने Code को हम चेंज करते हैं। तो यहाँ पे मुझे क्या करना था, मुझे पता है यहाँ पे हमारे चेंजेस होंगे, चेंजेस will occur here. मुझे पता है ये बार बार एक एक करके उसको हटा रहा है, तो इससे बढ़िया मैं यहाँ पे क्या लगा सकता हूं, मॉड्यूलस लगा सकता हूं, ठीक है, हाँ जी। और उसके बाद मुझे देखना है कि अगर मेरा एलिमेंट जीरो हो जाता है तो उस केस को मुझे हैंडल करना पड़ेगा, ठीक, हाँ जी। तो उस केस को कैसे हैंडल करेंगे, if remaining sum not equal to किसके बराबर नहीं है, वन के बराबर नहीं है, तो मैं रिटर्न जीरो कर दूंगा कि आंसर कभी पॉसिबल नहीं है, वरना एल्स रिटर्न वन कि आंसर आपका निकल जाएगा। बस ये केसेस मुझे हैंडल करने थे कि अगर element equal to equal to zero आए, मुझे पता है यहाँ पे का एलिमेंट की वैल्यू क्या आएगी, जीरो से लेके रिमेनिंग सम माइनस वन के बीच की ही कोई वैल्यू उसके अंदर आने वाली है। क्लियर, हाँ जी। अगर रिमेनिंग सम की वैल्यू, अगर एलिमेंट की वैल्यू जीरो हो जाती है तो वहां पे अब मैं चेक करूंगा कि अगर मेरा remaining sum not equal to one है, वन के बराबर नहीं है, तो आपका आंसर कभी पॉसिबल नहीं होगा। अच्छा, ये रिटर्न वन लिख दिया मैंने, रिटर्न जीरो, कि आपका आंसर कभी पॉसिबल हो ही नहीं सकता। क्लियर, हाँ जी, वरना आपका आंसर पॉसिबल है। तो इसको एक बार रन करते हैं और इसको सबमिट कर देते हैं।
अब यहां पे फिर से हमारे पास एरर आ रहे हैं, run time error sign integer overflow. Okay, ये साइन इंटीजर का ओवरफ्लो का कंडीशन आ रहा है, इसको तो हम ऐसे ही सही कर लेंगे, इसको हम लॉन्ग लॉन्ग लिख देंगे, ये इतना बड़ा एरर नहीं है। ओके, इसको लॉन्ग लॉन्ग ये लीजिए, चलिए सबमिट करिए, ये लीजिए हो गया सबमिट। इस तरीके से हमने कोड को इजीली सबमिट कर दिया। आई होप आपको ये कोड अच्छे से चमक गया होगा कि हमने इसको कैसे लिखा। तो एक बार आप इसको ढंग से देखें, कोड बड़ा नहीं है लेकिन लॉजिकल कोड बहुत ज़्यादा है कि ये स्टेप हमने क्यों लिखा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है कि यहां से मेरा TLE गायब कैसे हुआ। और भी मेथड इसको करने के, आप उनको भी सोच सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? हाँ जी, ये स्टेप क्यों लिखा ये आपको सोचना पड़ेगा। क्लियर? हाँ जी, अगर एलिमेंट जीरो नहीं है फिर तो हम नॉर्मल स्टेप से चलते जाएंगे, लेकिन अगर एलिमेंट की वैल्यू जीरो हो जाती है वहां पे मुझे वो चेंज करना पड़ेगा और वो मैं आंसर डायरेक्ट यहां से निकाल सकता हूं। आप केसेस को ड्राई रन करो, आपको ये और अच्छे से समझ आएगा। चलो बढ़ते हैं वीडियो की ओर वापस।
आई होप आपको ये Heap की जो सीरीज है इसमें काफी मजा आया होगा, काफी कुछ सीखने को मिला होगा। मैं ये नहीं कहूंगा कि सेकंड जो प्रॉब्लम थी वो बहुत ही आसान थी, उसका वीडियो अगर आप दोबारा देखोगे, थोड़ा उसको ब्रेक डाउन करोगे तो आपको इजीली समझ आ जाएगा। हार्ड प्रॉब्लम थी इसलिए मैंने सोचा कि आपका जो दिमाग का लेवल है उसको हार्ड लेवल तक लेके जाया जाए। वो आपको और अच्छे से तभी समझ आएगा जब आप पेन पेपर लेके बैठोगे, उसको अच्छे से प्रैक्टिस करोगे और उसको और अच्छे से समझने की कोशिश करोगे। मिलता हूं आपको नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।